Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. मैं हूं गोपाल शर्मा और मैं आपको पढ़ा रहा हूं स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। तो प्रीवियसली हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन देखे, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने जो मेंबर सीरीज पैरेलल वाले जो कंसेप्ट होते हैं उसको थोड़ा सा समझा, और उसके बाद हम लोगों ने जो, अ, डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोड मैंने आपको बता रखे थे पहले एक्सटर्नल लोडिंग में, उसके बारे में हम लोगों ने कुछ चीज़ें सीखी बेसिक सी, ठीक है ना। आगे के कुछ क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। तो आई होप आपके पास पीडीएफ होगा। पीडीएफ अगर आपके पास नहीं है तो नीचे आपको, अ, लिंक कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप उसको एक बार डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, और लेक्चर कंटिन्यू कीजिए। प्रिंट आउट आपके पास होना चाहिए था, ऐसे मैंने स्टार्टिंग से बोल रखा है, क्योंकि मोबाइल में आप लोग वीडियो देख रहे होगे, आई डोंट कंसीडर कि ऐसा आपके पास कोई एक और मोबाइल होगा और जिसमें आप देख रहे होगे। सो प्लीज अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो पहले प्रिंट आउट रख लीजिए ताकि अनइंटरप्टेड एक्सपीरियंस रहे, आप लोग का पूरा फोकस पढ़ाई पे रहे, इसलिए बोल रहा हूँ कि प्रिंट आउट रख लेना, ठीक है, सारे सब्जेक्ट्स का जिनका जिनका CRASH COURSE आप देख रहे हो। ओके, चलिए फिर सो क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा अपने पीडीएफ में, क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर देखना पीडीएफ में बोल रहा है, An elastic bar of length L, uniform cross section area A, coefficient of thermal expansion alpha, Young's modulus E is fixed at two ends. तो एक जो बार है उसको इस तरह से दो एंड स्पेस के जो दोनों एंड्स हैं इसके, इस यहाँ पर इसको फिक्स कर दिया गया है लाइक दिस, ठीक है। इसका जो लेंथ है वो एल है, coefficient of thermal expansion alpha, Young's modulus E, change in temperature delta T is equal to T यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो है दैट इज ए, तो बोथ एंड पे फिक्स है। अब आगे बोल रहा है if the temperature of the bar is, if the sorry if keeping all the parameters unchanged, if the length of bar is doubled, the axial stress would be. तो इस केस में हम जानते हैं स्ट्रेस कैसे निकाला जा सकता है, बस यहाँ ये पूछ रहा है कि अगर मैं, अगर मैं लेंथ को डबल कर दूं तो स्ट्रेस पे क्या फर्क पड़ेगा। तो एक बार इसको एनालाइज करते हैं, क्योंकि सॉल्व तो डायरेक्ट भी किया जा सकता है, मैं आपको एनालिसिस के फॉर्म में बता रहा हूं। आप लोग जब सॉल्व करोगे तो थोड़ा इसको just for sake of solution solve करना, मैं आपको एक पर्सपेक्टिव देने जा रहा हूं, दैट इज वाई मैं थोड़ा सा बात करूंगा इस पे। आप लोग जब सॉल्व करोगे तो डायरेक्टली सॉल्व करना कभी भी, ठीक है। चलिए, तो मैं अभी आपको पर्सपेक्टिव दे दे रहा हूं, तो आगे जब भी आप ऐसा कुछ देखोगे तो आप लोग डायरेक्ट सॉल्व कर पाओगे। बेटा अब ये वाला केस थोड़ा सा रिकॉल करो, हम लोगों ने प्रीवियसली चर्चा की हुई है, हम लोगों ने डिफरेंट केसेस के लिए जो कंपैटिबिलिटी इक्वेशन है वो आप हम लोगों ने देखे हुए हैं, ठीक है, जिसमें आप लोगों के पास नंबर ऑफ मेंबर कनेक्शन में थे, सिंगल मेंबर कनेक्शन में थे, पैरेलल सीरीज वाला जो चीज है मैंने आपको, अ, प्रीवियस सेशंस में बता रखा हुआ है, ठीक है। तो आई एक्सपेक्ट आपने देखा होगा, है ना। ना यहाँ पर हम लोगों ने देखा हुआ है कि अगर ये दो हैंड पे फिक्स है तो इसका जो टोटल डिफॉर्मेशन है That is going to be zero because it is fixed at both end. तो कुछ भी हो, टेम्परेचर कितना भी चेंज हो जाए, बट इंटायर जो लेंथ है that will remain unchange, that's why total change in length will be zero. This is the concept, ठीक है। तो इस कंडीशन में हमने कंपैटिबिलिटी इक्वेशन देख रखा है, आई होप आपको याद होगा, ठीक है। अगर याद है तो एक बार आंख बंद करो और बोल के एक बार याद कर लो, या, या फिर एक बार कॉपी में लिख लो कि ये होता है। तुरंत लिखो, अभी वीडियो पॉज करो और तुरंत उसको लिख करके देखो, बिना पीछे पन्ना पलटाए एक बार सारे जो कंपैटिबिलिटी इक्वेशंस हैं इसके वो लिख करके देख लो। और अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ के आ जाओ, वीडियो यहाँ पॉज कर दो, उसको बैक कर दो, वाला वीडियो देख लो, ठीक है। चलो, तो alpha del T into L minus P L upon A E is equal to आपका जीरो होगा। ये मैं आपको समझा चुका हूं, अब दोबारा नहीं समझाऊंगा, है ना, आपको ये भी समझा चुका हूं कैसे आता है, ठीक है। सो ये हो गया आपके पास। ना यहां से इसको ऐसा लिख सकते हैं कि alpha del T into L is equal to P L upon A E, ऐसा हुआ, एल एल कट गया, पी बाई ए को देखो, पी बाई ए को क्या लिखा जा सकता है, पी बाई ए को हम लोग यहाँ पर स्ट्रेस बोल सकते हैं, पी बाई ए हमारा स्ट्रेस है, ठीक है, स्ट्रेस है, and this is the thermal stress, है ना। मैंने आपको प्रीवियसली बताया कि मैं कभी भी डायरेक्टली स्ट्रेस नहीं निकालूंगा, मैं आपको एक जो तरीका बता रहा हूँ यूनानिमस तरीका है कि आप कभी भी सॉल्व करो for load that is P जो इस पे आने वाला है, और उसी लोड के कारण ही तो स्ट्रेस आएगा ना, तो पी के लिए सॉल्व करो। अब क्योंकि यहां पर तो सिंपल एक ही मेंबर है तो पी बाई ए आप डायरेक्टली लिख सकते हो, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा अगर आप लोग ऐसा हर जगह लिख दोगे तो, ठीक है। सो बात बस इतनी सी है कि आपको पहले हमेशा P निकालना है, फिर जिस भी मेंबर में जो भी पूछा होगा आप इजीली निकाल पाओगे। P बाई ए कर देना, जो भी एरिया है, जिसका भी एरिया निकाल, जिसका भी आपको स्ट्रेस निकालना है उसके एरिया से डिवाइड कर देना। और ये जो P जो आया है ये आपने लगाया नहीं है, ये आपने जब टेम्परेचर इंक्रीज किया और जब रिस्ट्रिक्ट किया मेंबर को एक्सपैंड होने से, तो ये फोर्स जो है वो सेटअप हुआ है। So this is due to change in temperature and just because of Uh, this force being set up due to change in temperature, जो स्ट्रेस आएगा उसको हम थर्मल स्ट्रेस बोलेंगे। That was the part of discussion in the previous section, ठीक है। अब देखो तो ये हो गया यहां से, तो यहां से आप लिख सकते हो sigma, sigma is equal to alpha del T into E. Now from this expression for this condition you can see कि जब ये वाली कंडीशन है ना, जो ये वाली कंडीशन है, इस कंडीशन में यानी कि बोथ एंड फिक्स वाली कंडीशन में भाई सिग्मा जो है, सिग्मा जो है वो तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है एल पे, ये इंडिपेंडेंट है एल का। देखो इसमें अल्फा आया, डेल्टा आया, ई आया, एल का टर्म आया क्या, यानी कि अगर बोथ एंड फिक्स कर दिया मैं यहाँ पर तो ये तो लेंथ पे डिपेंड कर ही नहीं रहा है, तो sigma is independent of L. तो लेंथ को दुगना करो, तिगना करो, चौगुना करो, कुछ भी करो, फर्क नहीं पड़ेगा। So sigma will remain unchange. तो सेकंड केस में भी जो स्ट्रेस आना चाहिए that will be sigma, that will be sigma. चलिए एक बार चेक करें तो, ठीक है, पीडीएफ देखिए जल्दी से। यस, तो ऑप्शन नंबर ए देखने को मिल रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सिग्मा है ना, तो सिग्मा ही रहेगा क्योंकि from here we can conclude भाई कि जो सिग्मा है that is independent of length, तो लेंथ को दोगुना कर दूंगा तब भी क्या ही फर्क पड़ जाएगा। Option number A will be the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव देखना है ना, पढ़ो। चलो वीडियो पॉज करना है तो वीडियो पॉज भी कर सकते हो, पहले खुद पढ़ लो, मैं तो पढ़ ही रहा हूँ, है ना, पहले पॉज कर लो वीडियो को और अपने पीडीएफ के जो प्रिंट आउट वगैरह रखे उससे एक बार पढ़ो क्वेश्चन को, ठीक है। चलो, two hundred M M long stress free rod, stress free means initially stress free है, रेसिडुअल स्ट्रेसेस एक्सेट्रा नहीं है यहाँ पर। Uh, 200 mm long stress free rod at room temperature is held between two immovable rigid walls. The temperature of the rod is uniformly raised by 250, raised by मतलब change in temperature is 250. If the Young's modulus and coefficient of thermal expansions are these, ठीक है, दिया हुआ है। Uh, the magnitude of longitudinal stress, uh, developed in the rod is, ठीक है। So it, it is a very simple question. So directly हमारा जो ये वाला क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, इसमें भी वही चीजें हैं आपको बस अब क्वेश्चन नंबर फाइव में एक्चुअली डेटा दे रखा है। तो एक रॉड है जिसकी लेंथ दे रखी है, जिसका एरिया दे रखा है, जिसका temperature change, Young's modulus, alpha की वैल्यू, सारा कुछ दे रखा है। आपको बस बताना है कि स्ट्रेस कितना आया। So this rod in question number five is actually held between two immovable supports, right. तो ये यही वाला केस है, सेम यही वाला केस है, बस इसमें वैल्यू दे रखी है। तो हमको स्ट्रेस निकालना है क्वेश्चन नंबर फाइव में, तो डायरेक्टली ये वाला जो फॉर्मूला है वो एप्लीकेबल हो जाएगा। तो सिंपल ये डायरेक्ट फॉर्मूला बेस में निकाल लूँगा ऐसे केस में अल्फा डेल्टी इंटू ई से, क्योंकि और ये वाला फॉर्मूला बेटा सिर्फ तभी लग सकता है जब आपका एक सिंगल कंपोनेंट हो और वो कंप्लीटली रिजिडली फिक्स हो तो सपोर्ट्स के बीच में, ठीक है, कोई भी यील्ड ऑफ सपोर्ट या गैप एक्सेट्रा की बात नहीं हो। और that is why कई लोगों को क्या लगता है मालूम क्या होता है कि ये वाला जो टर्म है ना, जो ये वाला टर्म है alpha into del T, alpha into del T actually अगर आप थोड़ा सा पीछे जा करके सोचोगे तो ये जो वैल्यू होती है this is of thermal strain, thermal strain की वैल्यू होती है। तो कई लोगों को लगता है थर्मल स्ट्रेन और ये जो है they are following Hooke's law, but ये एक सर्टन कंडीशन में बस आया और कभी नहीं पॉसिबल है। तो अगर हुक्स लॉ फॉलो करेगा तो हर कंडीशन में करना चाहिए, है ना। जैसे इंजीनियरिंग स्ट्रेस और इंजीनियरिंग स्ट्रेन तो भैया हमेशा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, अगर कोई मटेरियल लीनियर इलास्टिक है तो, है ना, तो उसमें ऐसा तो नहीं है कि उसको अगर आप फिक्स रखोगे तो फॉलो करेगा, नहीं रखोगे तो नहीं करेगा, ऐसा तो उसमें नहीं होता है। बट यहाँ ऐसा है, तो that is why Hooke's law को एक्चुअली फॉलो नहीं कर रहा है। तो मैं इस टाइप से उसको बात ही नहीं कर रहा हूँ, है ना। तो हुक्स लॉ को फॉलो नहीं करता एक्चुअली में, थर्मल स्ट्रेस जो है वो हुक्स लॉ को फॉलो नहीं करता है। इस कंडीशन में आपको दिख रहा है कि yes E into epsilon T H आ रहा है, बट that doesn't mean कि हुक्स लॉ को thermal stresses strain follows Hooke's law, it's not like that. एक पर्टिकुलर कंडीशन के लिए आप ऐसा उसको लिख पा रहे हो जब दोनों एंड से फिक्स है तो, ठीक है। चलिए तो बस वैल्यूज इसमें पुट कर देते हैं। वैल्यू क्या क्या है भाई एक बार देखते हैं। चलिए लेंथ आपको दे रखी है, <clears throat> आपको स्ट्रेस निकालना है तो स्ट्रेस के लिए चाहिए आपको अल्फा, अल्फा है आपके पास one into ten to power minus five, change in temperature that is two fifty, ठीक है, एंड, uh, लास्ट आपको दे रखा है Young's modulus, that is 200 giga pascal. So 200 into ten to power 3। क्यों ऐसा किया मैंने? क्योंकि आप देखेंगे क्वेश्चन में मेगा पास्कल में निकालने बोल रखा है, तो गीगा पास्कल को मैंने मेगा पास्कल में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। ओके, सो स्ट्रेस निकालने के लिए बोला है डायरेक्टली, तो स्ट्रेस निकाल लेते हैं, इसको जस्ट कैलकुलेट कर लो। सो 1 into ten to power minus five, ठीक है, ओके, 500 है ना, ये आ गया आपके पास 500, okay, 500 mega pascal. This is the stress. देख रहे हो कितना स्ट्रेस आ रहा है, 500 mega pascal. 500 mega pascal is the value of stress. Clear है ना? 1 इंटू टेन पर माइनस फाइव ही था ना भाई, 6 तो नहीं था, देख लेता हूँ एक बार को। हाँ, माइनस फाइव ये करेक्ट है। Okay, so this will be the answer of question number 5, ठीक है। डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। नाउ देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में देखोगे आप, क्वेश्चन नंबर 6 में आप देखोगे कि थोड़ा सा, थोड़ा सा इसमें, अ, गैप वगैरह दे रखा है। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 को। पीडीएफ में आप लोग चाहो तो वीडियो पॉज कर लो और पीडीएफ जो रखे उसमें आप लोग उसको पढ़ सकते हो। A circular metallic rod of 250 mm is placed between two rigid immovable walls. Yes, rigid immovable, ठीक है, अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं। Uh, in the figure, the rod is perfect, is in perfect contact with the wall on the left side and there is a gap of 0.2 mm between the wall on the right side. Right side में 0.2 mm का गैप है बोल रहा, तो गैप वाला आपको कंपैरेटिव इक्वेशन लगाना है, ठीक है, दैट्स इट। लगाओगे तुरंत आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग खुद से सॉल्व कर रहे हो तो एक बार करके देख लो, ठीक है, मैं तो सोल्यूशन बता ही नहीं वाला हूँ। ओके, तो करके देख लो तो आप अपना सोल्यूशन। बिटवीन द रॉड, यहाँ पर आप लोग को गैप दे रखा है। Okay, if the temperature of the rod is increase by 200 degree Celsius, the axial stress developed in the rod in megapascal is, तो डायरेक्टली यहाँ पर लगाया जा सकता है alpha del T into L minus P L upon A E is equal to 0.2। Okay, alpha कितना दिया है इसका, अल्फा इसमें दे रखा है ten to power minus five. Okay, Young's modulus दे रखा है 200 giga pascal and coefficient of thermal expansion is ten power minus five per degree Celsius. So ten to power minus five, temperature change del T जो है वो है 200 डिग्री सेल्सियस, लेंथ जो दे रखा है एम एम में दे रखा है, है ना, एम एम में दे रखा है, तो आप चाहो तो एम एम में पुट कर सकते हो सारी चीज़ों को। तो जैसे कि पॉइंट टू मैंने एम एम में रखा है तो सारी चीज़ों लेंथ एक्सेट्रा को एम एम में ही पुट कर देते हैं, ठीक है। अब बोलेंगे सर उसे अल्फा को तो चेंज नहीं करना पड़ेगा ना बेटा, अल्फा क्या है, अल्फा है strain per unit change in temperature, जो कि डायमेंशन लेस है बेसिकली। स्ट्रेन क्या डायमेंशन लेस है, तो आप उसको कैसे भी लिखो फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है।
नाउ एल जो है आपके पास दैट इज 250 mm, तो ये जाएगा 250, ओके, माइनस आपको पी निकाल लेना है, ठीक है। अब चाहो तो क्योंकि सिंगल रॉड है, एक ही रॉड है इसमें, तो इसको सीधा चाहो तो आप पी बाई ए को सिग्मा भी लिख सकते हो। तो सिग्मा लिख दिया यहाँ से मैंने, ठीक है, सिग्मा लिख दिया यहाँ से मैंने, <clears throat> into L that is 250 upon E हो जाएगा। ई है यंग्स मॉडुलस, 200 गीगा पास्कल दे रखा है, तो 200 प्लस पर 3 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगा, इज इक्वल टू पॉइंट टू, ठीक है। तो ये आपका कंपैटिबिलिटी इक्वेशन है, ठीक है, विद गैप वाला केस जो है, ठीक है, वैल्यू को इसमें सारी हमने पुट कर रखा है, सॉल्व कर सकते हैं, डायरेक्टली आंसर आ जाएगा। तो 200 into 250 minus sigma into 250 by 200 into ten to power 3 is equal to point two. So यहाँ से सॉल्व करने पर सिग्मा आ रहा है आपके पास 240 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर और मेगा पास्कल बोल सकते हो, ठीक है। ये आप लोगों के पास इसका आंसर आ रहा है। Okay, so this was about question number 6। Next question देखते हैं, चलिए बन गया होगा, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन था भाई, बहुत इजी क्वेश्चन था। आप लोगों को बस कंपैटिबिलिटी इक्वेशन यहाँ पर पता होना चाहिए। अगर आपको कंपैटिबिलिटी इक्वेशन समझ आता है कि कब लगता है, कैसे लगता है, तो ऐसे क्वेश्चंस बनाना आपके लिए कभी भी डिफिकल्ट नहीं होगा। If you are weak in concept of compatibility equation जो मैंने आपको समझाया, अगर आप उस पर ध्यान नहीं दोगे तो ये क्वेश्चन डिफिकल्ट लगेगा उस केस में आपको, ठीक है। अदरवाइज क्वेश्चन में कुछ दम नहीं था यहाँ पर। अगर आपको, अगर आपको कंपैटिव इक्वेशन पता है कि कैसे लिखा जाता है तो फिर बहुत ही आसान है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 में हम लोगों को मेंबर्स इन पैरेलल की बात की गई है, ठीक है, मेंबर्स इन पैरेलल की बात की गई है। बोल रहा two wires of equal length are suspended vertically and at a distance of 40 centimetre as shown in the figure below. Their upper ends are fixed to the ceiling while their lower end supports a rigid horizontal bar which carries a central load of midway. When the wires, between the wires, uh, details of the two wires are given. उसके डिटेल्स दे रखे हैं आपको, एरिया दे रखा है, मटेरियल दे रखा है, यंग्स मॉडुलस और इलोंगेशंस की वैल्यू यहाँ पर, uh, अननोन्स के फॉर्म में, डेल के फॉर्म में दे रखा है आपको। रेशियो ऑफ इलोंगेशन बताना है। अब इसमें भी आपको याद होगा जब मैंने आपको मेंबर्स इन पैरेलल पढ़ाया है तो वहाँ पर मैंने आपको बताया कि दो केसेस होते हैं। एक में मेंबर को हॉरिजॉन्टल रखना होता है, दूसरे में मेंबर को हमको, अ, मेंबर टिल्ट हो रहा होता है, ऐसा कुछ केस है। तो रेशियो पूछा है इसमें, रेशियो पूछा है इसमें, तो, अ, ऐसा कुछ बोला नहीं क्वेश्चन में कि to keep the member horizontal, ऐसा बोला नहीं है, क्योंकि अगर वैसा बोल देगा तो बाय डिफॉल्ट भाई जो जो इलोंगेशंस दे रखे हैं क्वेश्चन में डेल सी और डेल एस, वो तो 1 हो जाएँगे, ठीक है। अब अगर आप लोग मान लीजिए अगर आप लोग ये मानते हैं, ध्यान देना, अगर आप लोग ये मानते हैं, देखना समझना मेरी बात को, ठीक है, जैसे कि ये जो एक, इसको थोड़ा सा थिक कर लेते हैं पेन को, ये आपका हो गया, अ, जो वन नंबर है दैट इज कॉपर, ठीक है, ये हो गया आपके पास कॉपर का, और दूसरा हो गया आपके पास ये कॉपर है, ठीक है, और दूसरा आपके पास हो गया इस तरह से स्टील, ठीक है, ये स्टील का वायर हो गया इस तरह से। अब एकदम बीचों बीच में लोड लग रहा है, टी लग रहा है ना, T, one T that is one tons, one tons का लोड लग रहा है, वन टी मीन्स वन टन्स का लोड लग रहा है, वन टन, ठीक है, one ton means one thousand K Gs, one thousand K Gs या के जी आप बोल सकते हो, ठीक है। इसको आपको न्यूटन में कन्वर्ट करना हो तो कर सकते हो नाइन पॉइंट एट वन से मल्टीप्लाई करके, और अगर चाहो तो एक राउंड ऑफ वैल्यू टेन भी ले सकते हो जी की, ठीक है। अब यहाँ देखना, अब इसमें जब फोर्स आया, let us say this is P one, this is P two, इसको डब्ल्यू बोलते हैं पहले तो, फिलहाल अभी डब्ल्यू बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें पी वन और पी टू इस तरह से फोर्स आया, सो एज क्योंकि सेंटर में लग रहा है और बीच का गैप भी दे रखा है, देखो तो ये फोर्टी सेंटीमीटर ऐसा गैप दे रखा है, है ना, फोर्टी सेंटीमीटर गैप दे रखा है, अ, तो ये एक डिस्टेंस कितनी हो जाएगी भाई, ये हो जाएगी आपकी ट्वेंटी। तो एक बार देखते हैं, एक क्वेश्चन लिख कर देखते हैं, कुछ मैं समझाना चाह रहा हूँ, सॉल्व तो ऐसे भी आप लोग कर सकते हो, बहुत लोगों ने शायद सॉल्व कर भी लिया होगा क्वेश्चन देखते ही। चलिए देखना जो मैं बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। So P one plus P two is equal to W लिख सकता हूँ क्या मैं? Yes, summation of vertical force is equal to zero से that is from static equilibrium. Again, again let us say this is point A, this is point B, this is point C, ऐसा मैं बोलूं अगर, तो यहां से summation of moments about A is equal to zero होना चाहिए फॉर स्टैटिक इक्विलिब्रियम। तो लिख सकता हूं मैं P two, okay, into forty centimetres, into forty centimetre that is point four, okay, ये एंटी क्लॉकवाइज हो गया एक about, uh, plus W into twenty centimetre that is point two, okay, is equal to zero, okay. So जो पी टू है आपके पास वो आ गया W into point two by point four, ये हो गया, ओके। सो ये डब्ल्यू बाई टू आ गया, आ गया क्या, देखो डब्ल्यू बाई टू आ गया है ना। और यहां से देखो, यहां से देखो सेकंड केस में, अ, यानी कि ये वाले इक्वेशन से देखो तो यहां से आप देखोगे जो पी वन है, पी वन भी कितना आ गया फिर डब्ल्यू बाई टू आ गया, आ गया क्या। अब मैं आपसे पूछता हूं, आपको जवाब देना, ठीक है, सुनना मैं जो पूछ रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं कि, अ, क्या आपका ये जो बार है, ये वाला रिजिड बार, क्या ये अब हॉरिजॉन्टल रहेगा, और रहेगा तो इसका ऐसा क्या वजह है हो सकता है। तो वीडियो को पॉज करना और दो सेकंड सोचना इस चीज को कि कैसे ये, कैसे ये हॉरिजॉन्टल रह सकता है, क्या ये हॉरिजॉन्टल रह सकता है, और अगर, अगर हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों नहीं, ठीक है। वीडियो को पॉज करना और दो मिनट सोचना और पक्का सोचना वीडियो को पॉज करके, और कमेंट करके बिल्कुल बताना कि आपने सोचा या नहीं सोचा, ठीक है। कमेंट करके बिल्कुल बताना, मैं कमेंट देखता हूं सभी के।
ठीक है, अब मैं बताता हूँ, ठीक है, आई होप आप लोगों ने सोच लिया होगा। अब मैं बताता हूँ कि यहाँ ना, यहाँ क्या है, देखो ये स्टील है एक और एक यहाँ पर कॉपर है। Both are different materials with different modulus of elasticities. दोनों का जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है that is different, that is different, correct बात है, दैट इज डिफरेंट, है ना। अब क्वेश्चन में ऐसा सच कुछ मेंशन नहीं है आपको, मैं जैसे मैंने बोला है कि क्वेश्चन में कुछ भी ऐसा मेंशन्ड नहीं है कि दोनों का, अ, जो आपका जो बार है that should remain horizontal. However अगर आप डेटा को देखते हो तो एरिया जो है दोनों का डिफरेंट है। कॉपर जो है, कॉपर का एरिया 4 सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसका एरिया कितना है, इसका जो एरिया है that is 2 centimetre square, ठीक है, दैट इज 2 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो हम लोग क्या, हमको तो अब पता चल गया कि कितना कितना फोर्स आ रहा है दोनों में, है ना। तो अब क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत आसान है क्योंकि हमको एग्जैक्टली फोर्स भी पता है, हमको एरिया भी पता है, हमको स्ट्रेस पता चल जाएगा, हमको स्ट्रेन भी पता चल जाएगा। That is different thing. Solution of a question is very easy, but learning for a question is something else. So हम लोग, मैं आपको सोल्यूशन नहीं देने आया हूँ, सोल्यूशन तो आप भी कहीं से कहीं से नेट से देख करके या कुछ भी करके तो आप कर ही लेते, मैं आपको कुछ समझाने आया हूँ। अब देखना यहाँ पर अगर मैं आंसर पे जाऊँ, पहले आंसर पे चलते हैं, जैसे कि del C that is the deflection in the copper, तो ये हो जाएगा आपके पास, इसमें जो लोड आया है इसमें कॉपर में कितना है पी वन, ठीक है, पी वन, ओके, और इन लोग की जो लेंथ है, ओके, लेंथ है वो आपकी 4 मीटर्स है, है ना, डायग्राम में 4 मीटर दे रखा है, तो पी वन लिख लेते हैं, L one upon A one E one, this is for copper. तो इसमें कितना आया भाई, इसमें जो लोड आया आप लोगों का, ठीक है, that is, that is half ton, half ton, half ton load आया। तो आप इसको, अ, अ, लिख सकते हो इस तरह से, 1000 by 2 that is 500, okay, that is 500। So 500 kgs है, तो आप उसको क्या कर दो, अ, न्यूटन, अ, में कन्वर्ट कर दो, 9.81 से मल्टीप्लाई कर दो या फिर राउंड ऑफ वैल्यू 10 से कर दो ना, क्या फर्क पड़ता है। तो ये हो गया आपके पास 5000, 5000 न्यूटन हो गया, ठीक है, यानी कि 5 kilo newton into L one that is 4 metres upon, area इसका कितना है, 4 centimetre square, so 4 okay into ten power minus four into E one, जो इसका यंग्स मॉडुलस है कितना है भाई, इसका यंग्स मॉडुलस दे रखा है, अच्छा केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में सारी चीजें दे रखी है, तो अपने को ज्यादा वरी करने की बात ही नहीं है फिर तो। तो ये आ गया आपके पास, और टेंशन नहीं है, फिर इसको कन्वर्ट करने की भी नीड नहीं है, है ना। तो ये आ जाएगा 500, है ना, 500 के जी, लेंथ इसकी है जो उसको कन्वर्ट कर देंगे तो जाएगा 400 सेंटीमीटर अपॉन 4 इंटू ई दे रखा है आप लोगों को कॉपर का 1 इंटू टेन power six. Same वैसी फॉर स्टील लिखूँगा मैं P two L two upon A two E two, है ना। तो अगेन जो यंग्स मॉडुलस है वो केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखा है, यानी कि लोड को हमको न्यूटन में कन्वर्ट करने की और लेंथ को मीटर एक्सेट्रा में कन्वर्ट करने की नीड ही नहीं है। ये कैसे पता चलेगा? कभी भी, कभी भी यंग्स मॉडुलस एक्सेट्रा देखने के बाद हमको समझ आ जाता है कि हमको किस डायरेक्शन में जाना, कौन से यूनिट्स को ऑप्ट करना हमारे लिए बेहतर होगा। ये यंग्स मॉडुलस की यूनिट देख के समझ आ जाता है, ठीक है। सो ये हो गया आपके पास, ये हो गया आपके पास पी टू, पी टू हो गया आपके पास कितना है 500, ओके। लेंथ इसकी है 400 सेंटीमीटर सर, इसकी भी लेंथ सेम है, एरिया है इतना, और जो यंग्स मॉडुलस है that is two into ten power six. तो अब, अ, लगभग आपको समझ आ ही गया है कि दोनों का जो रेशियो है वो 1 आने वाला है, दोनों का रेशियो जो है वो 1 आने वाला है, ठीक है। देख लो ये हो जाएगा, और यहाँ से four into ten power six यहाँ से हो ही रहा है, तो जो दोनों का रेशियो है that is coming out to be 1, यानी कि ये जो बार है वो हॉरिजॉन्टल रहने वाला है, this bar is going to remain horizontal, ठीक है। तो इसका एक और कमेंट यहाँ से किया जा सकता है कि दोनों का डिफॉर्मेशन क्योंकि बराबर है, so that is why it is going to remain horizontal, it is going to remain horizontal. But ये तो हो गया क्वेश्चन का सोल्यूशन। अब थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं इस पे। तो यहाँ पर से, यहाँ पर से मान लीजिए, अ, मैं बोलूं कि इनका अगर एरिया वायर का सेम होता, जैसे कि यहाँ पर डिफरेंट दिया है, तो हुआ क्या देखना, हुआ ये क्योंकि देखना इसका एक का एरिया ज्यादा है, एक का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है, लोड तो दोनों में सेम आया। तो लोड सेम आना बस ये चीज एश्योर नहीं करता है कभी भी, सुनना ध्यान से, लोड सेम आना बस ये एश्योर नहीं करता कि, अ, जो डिफॉर्मेशन होगा वो दोनों में सेम होगा। ऑब्वियसली बात है, दोनों में लोड अगर सेम आ रहा है तो now it will totally dependent on material कि कहीं, अ, ज्यादा डिफॉर्मेशन हो रहा है, कहीं कम डिफॉर्मेशन हो रहा है, ये टोटली मटेरियल पर डिपेंड करेगा। Now here if both of the materials, both of the wires would have equal diameter, so in that case क्या होता, दोनों का एरिया सेम हो जाता, दोनों का एरिया सेम हो जाता, एरिया दोनों का सेम हो जाता, तो उस कंडीशन में डेफिनेटली जो डिफॉर्मेशन है वो अलग-अलग हो जाता है ना। तो ये क्वेश्चन में बाय चांस एज डेटा इस तरह से मैनिपुलेटेड है that you are going to have equal values of deformation for both steel and copper, but in actual practice ऐसा हो-, ऐसा आपको क्वेश्चन दिया जा सकता, तो ऐसा इस क्वेश्चन से ऐसा श्योर नहीं रहना है कि कभी भी ये हॉरिजॉन्टल ही रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चन से एक चीज सीखनी है कि it will totally dependent on data कि क्या आपका बार हॉरिजॉन्टल रहेगा या टिल्ट होगा, क्योंकि मैंने बताया है ऐसे केसेस में टिल्ट होना भी पॉसिबल है और ऐसे केसेस में आपका हॉरिजॉन्टल रहना भी पॉसिबल है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल वाला केस ये निकला क्योंकि दोनों का डिफॉर्मेशन यहाँ पर सेम था। अगर मान लीजिए दोनों का एरिया मैं यहाँ पर सेम कर दूँ, ठीक है, आ, तो आपको मैं एक जस्ट डेटा देकर के जा रहा हूं, इसको आप सॉल्व करना। तो इसी क्वेश्चन, ये तो क्वेश्चन हो गया एक, इसी क्वेश्चन में एक मॉडिफिकेशन करके देखना दे रहा हूं मैं, और आप उसमें कमेंट करना और मुझे बताना आपका आंसर कितना आ रहा है। आ, मैं ये ऐसा नहीं कि वो ऑप्शन में आपके हो, ठीक है, ऑप्शन में नहीं भी होगा तो चलेगा, बस मुझे बताना कि जो Del C by del S की वैल्यू है कितनी आएगी if area of copper and area of steel क्या हो जाए, सेम हो जाए, दोनों का एरिया क्या हो जाए, सेम हो जाए, ठीक है, दोनों का एरिया सेम हो जाए तो कितना होगा, ठीक है, कितना होगा इसका जो रेशियो है। आई बात समझ में, रेशियो कितना होगा ये आप लोगों को मुझे बताना रहेगा। क्लियर बात है सभी को? ओके, और ट्राई करना बिल्कुल, कमेंट सेक्शन में मैं वेट करूँगा कि बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं कि नहीं करते हैं, ठीक है। तो आप बिल्कुल इस क्वेश्चन को सॉल्व करना जो मैंने दिया है, अगर दोनों का एरिया सेम हो जाए तो फिर उस कंडीशन में जो रेशियो है वो कितना होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट में बोल रहा है a round bar made of same material cross consist of three parts. तो सेम मटेरियल से बना हुआ है स्टार्टिंग से एंड तक के, और उनमें तीन पार्ट्स हैं, each having length of hundred M M, diameter दे रखा है 40, 50, 60, है ना। तो 40, 50, 60 इस तरह से अपन बना लेते हैं। तो इस तरह से तीन अलग डायमीटर इसमें दिए रखे हैं, ठीक है। तो स्टेप्ड बार है ऐसा बोल सकते हो इसको, स्टेप्ड बार, लेंथ हर पोर्शन की इक्वल टू 100 एम एम है, ठीक है। क्वेश्चन क्रैक करना, क्वेश्चन को डिकोड करना is the most important thing, okay, और सही डिकोड करना, डिकोड तो कुछ भी कर लेना ऐसा नहीं है, ठीक है। चलो आगे पढ़ते हैं क्या बोल रहा है। It is subjected to an axial load of hundred sorry ten kilo newton है, ठीक है, टेन है ना, हाँ टेन किलो न्यूटन, इसलिए बोल रहा हूँ तुम लोग प्रिंट आउट निकाल के रख लेना भाई, तकलीफ होगी नहीं तो भयंकर टाइप की, है ना। हम्म, टेन किलो न्यूटन ये रहा भाई, लगा दिया, है ना। अब बोल रहा है द टोटल, अरे वाह, हाँ, the total elongation of the bar in M M would be, ठीक है, टोटल एलोंगेशन निकालना है, क्या ही फर्क पड़ता है भाई, सभी का यंग्स मॉडुलस सेम है, ठीक है, और वैल्यू दे रखे नहीं रखी है, किलो न्यूटन पर एम एम इसका यूनिट बोल दिया है, सो हम लोग फोर्स को किलो न्यूटन में ही रखने वाले हैं, है ना। मैं बोला था अभी कुछ देर पहले ही बोला था, पिछले क्वेश्चन में बोला था कि जो यंग्स मॉडुलस का यूनिट होता है ना वो आपके लिए चीजें सिंप्लीफाई कर देता है, तो आपको परेशान होने की नीड फिर नहीं रहती है, है ना। तो यहाँ पर हमको इतना समझ आ गया जैसे कि kilo newton पर एम एम स्क्वायर बोला है, kilo newton पर एम एम स्क्वायर बोला है, तो हम लोग के लिए सबसे सबसे कन्वीनियंट क्या होने वाला है कि लोड्स हम किलो न्यूटन में पुट करें और डायमेंशंस को एम एम में, एरिया को एम एम स्क्वायर में पुट करें, ठीक है, ये आप लोग को पता रहना चाहिए, ठीक है। चलिए, सो, अगर आप लोग तीनों सेगमेंट्स का अगर सेपरेशन करते हैं, तीनों का ऐसा फ्री बॉडी डायग्राम टाइप का कुछ बनाते हैं, तो आपको समझ आ जाएगा। क्या समझ आ जाएगा जो मैंने समझाया है पहले, क्या कि ये मेंबर्स इन सीरीज है, ओके, ये मेंबर्स इन सीरीज है, याद आ रहा है क्वेश्चन जो मैंने कंसेप्ट बताया हुआ था, members in series and parallel. Lecture तो देखे नहीं होंगे कई लोग ठीक से, भगा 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 के देखते हैं, तो भगा भगा के जो देखेंगे उनको वैसे ही समझ भी आएगा, जो आराम से देखा होगा उसको आराम से समझ आएगा, ठीक है। तो लेक्चर सब ईमानदारी से देखते हो कि नहीं भाई, कमेंट सेक्शन में बताना मुझे, है ना। लेक्चर ईमानदारी से देखना बहुत जरूरी है, तो फिर मेरे पढ़ाने का क्या ही मतलब रह जाएगा। मैंने आपको भी बताया था उसमें कि आप ऐसा रिप्रेजेंट करो, अगर मैं इस चीज का, इस चीज का एक फिजिकल इक्विवेलेंट बनाना चाहूँ तो कैसा बना सकता हूँ, ये बाय डिफॉल्ट, ये ब-, ये पता है आपको, अगर आप थोड़ा भी दिमाग लगाओगे तो समझ आ जाएगी, बाय डिफॉल्ट एक तरीके से फ्री बॉडी डायग्राम है बाय डिफॉल्ट, क्योंकि इसमें कोई सपोर्ट नहीं है, दोनों तरफ से फोर्स ही लग रहा है बस। तो अगर मैं चाहूँ तो किसी एक फोर्स को रिप्लेस कर, एक और सिंगल फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो एक, एक अगर आपका फिजिक्स थोड़ा भी स्ट्रांग है, थोड़ा भी मतलब एकदम नाइन्थ स्कूल नाइन्थ लेवल का भी अगर फिजिक्स है, तो आप ये इतना दिमाग तो लगा ही सकते हो अगर आप इसको हटा देते हो। लो हटा दिया, है ना, लो हटा दिया। तो अगर यहाँ पर एक सपोर्ट हो और यहाँ पर तो एक ही फोर्स है, तो बताओ यहाँ रिएक्शन कितना आएगा और कैसा आएगा? Newton third law, reaction is equal and opposite to the action, ठीक है। तो इसका जो रिएक्शन होगा वो इक्वल एंड अपोजिट आ जाएगा। मैं देखो, है ना, तो क्या बोला था मैं पहले भी इस तरीके से मैं बता चुका हूँ लेक्चर के दौरान। तो ये मेंबर्स इन सीरीज है, if you cut sections, if you cut sections then you will see, then you will see कि हर एक सेगमेंट पे, हर एक जगह पे एक समान फोर्स जो है वो आ रहा है, ठीक है। So each and every segment is subjected to equal force, ठीक है। तो members in parallel, members in series का ये प्रॉब्लम हो जाता है। सभी में फोर्स कितना होगा, आप मेथड ऑफ सेक्शन लगा के देखो, यहाँ सेक्शन काट के देखो, you will see 10 kilonewton, यहाँ भी 10 किलोन्यूटन आ रहा होगा और यहाँ पर भी 10 किलोन्यूटन आ रहा होगा। So each and at each and every section there is same force, ठीक है। तो सभी में आपका सेम फोर्स है, एवरी फोर्स इज टेंसाइल, ठीक है। तो सारा जो इलोंगेशन है वो जुड़ जाएगा, सो टोटल इलोंगेशन जो है वो आएगा आपका। टोटल इलोंगेशन क्या हो जाएगा, the sum of algebraic sum of the deformation of all the members, ठीक है। तो सभी को जोड़ देते हैं हम लोग, एरिया सबका, ये आपके इसका डायमीटर 40, इसका डायमीटर 50, इसका डायमीटर 60 है, ठीक है। लोड सभी में सेम है, लोड सभी में सेम है, ठीक है, लोड सभी में सेम है। सो, उस कंडीशन में सो डेल एल टोटल यहाँ पर लिखते हैं जैसे कि हम लोग P L upon A E for first plus P L upon E plus किस लिए कर रहा हूँ, डायरेक्टली अलजेब्रिक सम करने के बजाय, मैंने क्या ये कर मैं अलजेब्रिक सम ही रहा हूँ, लेकिन सभी टेंसाइल है, दैट्स प्लस प्लस आ रहा है ना, P L upon A E for the third one, ठीक है। ये हो गया आपके पास, ठीक है। सो, अब हम लोगों को डेल एल टोटल दिख जाएगा। सो पी तो सभी के लिए सेम हो गया क्या, सबका पी सेम है, सबका एल सेम है, यंग्स मॉडुलस भी सबका सेम है। सो पी एल और ई जो है कॉमन निकालेंगे, ठीक है। और राउंड बार है तो एरिया क्या होगा, pi by four D square, तो पाई बाई फोर भी कॉमन निकाल देते हैं, है ना। पाई बाई फोर कॉमन निकाल दोगे तो फोर ऊपर चला जाएगा। चलो यहाँ निकाल के आप इतना रख देते हैं, नेक्स्ट स्टेप में कर देंगे और simplify. So one upon D square ये है आपका फोर्टी, है ना, तो एम एम में ही रखना है, तो ये फोर्टी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, फोर्टी का स्क्वायर हो जाएगा आप लोगों के पास। सो ये हो जाएगा फोर्टी स्क्वायर प्लस प्लस क्या, आम, plus one by area fifty square plus one by area sixty square, ये हो गया आपके पास, ठीक है। ये आप लोगों को देखने को मिल रहा है, क्लियर बात है। नाउ जो लोड है उसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, टेन किलोन्यूटन है, ten into ten power three, four ऊपर चला जाएगा, पाई फाइव फोर का जो है फोर है, ओके, इसको ऊपर ले जाते हैं, ओके, सो जाएगा फोर, ओके, इंटू एल जो है सभी का हंड्रेड एम एम है तो हंड्रेड, ठीक है, अपॉन पाई इंटू ई, ठीक है। आ, यहाँ से आ जाएगा आपके पास सोलह सौ, हंड्रेड बाहर से सोलह सौ आ जाएगा, ठीक है, पच्चीस सौ, छत्तीस सौ, तो उसमें से सोलह, पच्चीस सौ से पच्चीस, इससे आ गया छत्तीस, ये लो हो गया, सौ बाहर आ गया, ठीक है। तो इसको काट देते हैं मस्त टाइप से, ठीक है। और यंग्स मॉडुलस जो है, यंग मॉडुलस जो है वो किलो न्यूटन पर इसमें है, है ना, यंग्स मॉडुलस किलो न्यूटन पर इसमें है, तो ये न्यूटन में रख दिया मैंने, इसको ठीक कर देता हूँ, ये है ना। तो यहाँ से आ गया ये forty upon pi E into one by sixteen plus one by twenty five plus one by thirty six, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी दिख रहा होगा आप लोगों को, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है that is the correct answer, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो कैसा भी क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है, आपको बस दिमाग लगाना है, है ना। तो यहाँ पर बस एक चीज़ का ध्यान रखना था, मैंने यहाँ पर अभी जो टेन यहाँ पर पुट किया था, टेन किलो न्यूटन को मैंने न्यूटन में कन्वर्ट कर दिया था, ओके, जबकि उसकी नीड नहीं थी, जस्ट दिमाग से स्किप हो गया था कि आपको जो ई है वो किलो न्यूटन में ऑलरेडी दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर ई जो ऑलरेडी है किलो न्यूटन में दे रखा है, तो नीड नहीं है कन्वर्ट करने की। ये टेन किसमें है, टेन जो है that is in kilo newton, और ये किसमें है, this is in kilo newton per M M square, यानी कि क्या है ये गीगा पास्कल्स में, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको क्वेश्चन में दे रखी थी, हमारा आराम से आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर एट का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। नाउ देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में बोल रहा है rigid bar AC supported by three rods of same material, सबका मटेरियल जो है वो सेम है, तो ई जो है वो सभी का सेम है, यंग्स मॉडुलस सबका डायमीटर सेम है, यानी कि सभी का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी क्या हो गया, सेम हो गया। The bar AC is initially horizontal, a force P is applied such that AC continues to remain horizontal. तो AC इस तरह, AC पे फोर्स लगाया गया P, वो इस तरह से लगाया गया कि ये जो AC है, जो रिजिड बार है यहाँ पर, ये यहाँ पे हमेशा हॉरिजॉन्टल रहेंगी। तो मैंने आपको ये अलग केस बता रखा हुआ है कि कैसे हॉरिजॉन्टल रहे हमेशा, ऐसा कुछ केस आएगा तो क्या करना है, ठीक है। तो इस चीज से हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं थ्योरी लेक्चर्स में, ठीक है। ओके, तो I hope आपको आइडिया लग गया होगा कैसे बनना है। तो आपको फोर्स इन ईच बार यानी कि शॉर्टर बार में कितना फोर्स आया, वो शॉर्टर बार में जो फोर्स आ रहा है और जो लॉन्गर बार में फोर्स आ रहा है वो आपको बताना है कि कितना आया, ठीक है। तो बहुत ही आसान सा सवाल है, ठीक है। तो मेंबर्स इन पैरेलल का केस है, यहाँ पर मेंबर्स पैरेलल में है, लेकिन ये स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट है, ठीक है। इसके पहले जो हम लोगों ने देखा क्वेश्चन, इसके पहले जो हम लोगों ने क्वेश्चन देखा था, दिखाता हूँ आपको ये वाला, इसमें भी मेंबर्स पैरेलल है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखोगे अगर तो क्वेश्चन नंबर सेवन में भी मेंबर्स पैरेलल में है, but they are statically determinate. ये देखो पता चल गया ना, दोनों इक्वेशन लगा के भाई मुझे पी वन पी टू मिल गया, मतलब स्टैटिकली डिटर्मिनेट थे, जबकि यहाँ पर नहीं निकल पाने वाला है, देख लेना ये स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट प्रॉब्लम कहलाएगा, ठीक है। So it is going to remain horizontal ऐसा बोला गया है। तो यहाँ पर इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, जैसे नीचे इस तरफ फोर्स आ रहा है पी, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से तीन फोर्स आ रहे हैं, ठीक है, तीनों आइडेंटिकल है cross section wise, material wise, ठीक है। लॉन्गर के लिए लिख देता हूँ पी एल और शॉर्टर के लिए लिख देता हूँ पी एस, ठीक है। ये शॉर्टर जो रॉड है उसके लिए पी एस, लॉन्गर रॉड के लिए मैं सबस्क्रिप्ट एल यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ से हम लोग अब सोल्यूशन चालू करते हैं। समेशन ऑफ एफ वाई क्या होना चाहिए, वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्सेस का सम जीरो, तो यहाँ से हो जाएगा P L plus two P S is equal to P, equation number one, ठीक है। समेशन ऑफ मोमेंट्स जो है, समेशन ऑफ मोमेंट्स वो क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए। समेशन ऑफ मोमेंट्स जीरो होने चाहिए। तो यार जो पॉइंट है लेट से इसको कुछ नाम दे देता हूँ, बी बोल देते हैं, क्या फर्क पड़ेगा। तो बी के अबाउट इसका जो मोमेंट है क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ठीक है। मोमेंट बी के अबाउट क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो यहाँ से मिल जाएगा आपको एक सॉल्यूशन, क्या मिलेगा आपको, मिलेगा ये जो है P S, P S, okay, P S into two A, ये कैसा है, anti clockwise, P S into two A, okay, minus P into A, और ये हो जाएगा आपके पास, sorry, plus P into A clockwise है, है ना, minus P L into A is equal to zero आप लोगों के पास हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप ऐसा लिख सकते हो, क्या देखो यहाँ से लिख सकते हो आप P into A is equal to P L into A plus P S into two A, इस तरह से हो गया, है ना। तो P is equal to same equation मिल रहा है आप लोग को, देख लो, नो चेंज, कोई आपको चेंज नहीं मिला, ठीक है, सेम इक्वेशन ही आप लोगों को मिल गया, कोई चेंज नहीं हुआ, कुछ हम लोगों को न्यू इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, सेम ऊपर जो लिखा है इक्वेशन नंबर वन मिल जा रहा है। तो अब यानी कि लगाने से कुछ फायदा नहीं हो रहा है। हमको लग रहा था भाई दो ही, दो ही तो अननोन है, पी एल और पी एस, लगाएँगे आ जाएगा आंसर, आया क्या, नहीं आया, मतलब दोनों इक्वेशन सेम है, ये भी इक्वेशन नंबर वन ही है बेसिकली। तो अब मुझे समझ आ गया कि स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट है, ये क्लियर है। पहले तो मैंने बोल ही दिया था देखते ही, लेकिन अब क्लियर है मैथमेटिकली कि ये स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट है। तो अब सॉल्व करने के लिए डिफॉर्मेशन का क्राइटेरिया यूज करेंगे, जो कि बोल रखा है ऑलरेडी कि जो डिफॉर्मेशन है, डिफॉर्मेशन है दैट शुड बी सेम। ऐसा कैसे? क्योंकि भाई हॉरिजॉन्टल है रहना बोला है ना, अगर हॉरिजॉन्टल रहना है so the deformation of each rod must be equal, deformation of each rod must be equal. तो जो डिफॉर्मेशन इसको बराबर कर देते हैं तो हो जाएगा P L upon A E for the longer rod should be equal to P L upon A E of the shorter rod. ठीक है, ये, ये होना चाहिए। क्लियर बात है? ओके, ये होना चाहिए। अब तो ये हो जाएगा आपके पास पी एल इंटू जो लेंथ दे रखा है, अ, लॉन्गर रॉड का, that is two times of L, और जो शॉर्टर रॉड का लेंथ है दैट इज एल ओनली, है ना, ये दे रखा है। क्लियर बात है? टू टाइम्स ऑफ वहाँ एल, एल टू लिखा हुआ है, वो एल वन होगा, two times of L one, so two times of L one है ना जो लेंथ है जो उसमें, यहाँ पर शायद two times of L two लिखा हुआ है, एल टू नहीं हो, two times of L one होगा, मिसप्रिंट है। ठीक है, so two times of L one हो गया, डिवाइड बाई एरिया तो सेम है दोनों का, ठीक है, इंटू यंग्स मॉडुलस भी दोनों का सेम है, is equal to P S into L one जो शॉर्टर रॉड की लेंथ है, ठीक है, divided by A into E, दोनों का एरिया और ये तो सेम है, तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, so P L is equal to P S by two, ये आ गया आपके पास, ये रिलेशनशिप मिल गया ना, P L is equal to P S by two. तो जितना लोड शॉर्टर रॉड झेल रहा है उसका आधा ये झेलने वाला है, ठीक है, तो ये मिल गया आपको, या फिर लिख सकते हो आप P S is equal to two P L भी, ऐसा आप लोग लिख सकते हो। क्लियर बात है? सो, यहाँ से इस इक्वेशन को आप सॉल्व, इस इक्वेशन का इस्तेमाल कर लो और ये वैल्यू जो है इसको जो ऊपर वाला इक्वेशन है उसमें पुट कर दो, ठीक है। तो P S equal to two P L, P S equal to two P L हमारे पास आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ से इसको सॉल्व कर लो, so P L plus two into two P L हो जाएगा ना, ठीक है, इज इक्वल टू पी हो गया, ठीक है। तो जाएगा फोर पी एल हो जाएगा five P L, five P L is equal to P, तो पी एल आ गया आपके पास P by five, that is point two times of P, point two times of P आ गया, ठीक है। और जो आपके पास, जो आपके पास पी एस है, पी एस है, है ना, पी एस आपके पास आ जाएगा। अब पी एस कितना है भाई, पी एस आपके पास two times of, two times of P L, P L आ जाएगा आपके पास point five sorry point two times of P, तो हो जाएगा point four times of P, ये आ गया आपके पास पी एस। सो पी एस यानी कि शॉर्टर रॉड में जो फोर्स आ रहा है और जो लॉन्गर रॉड है फोर्स आ रहा है, दोनों आपको मिल गया पॉइंट फोर और पॉइंट टू आपको मिल रहा है, ठीक है। सो आपको जो ऑर्डर, जिस ऑर्डर में पूछा है forces in the shorter and the longer bar, तो शॉर्टर बार में कितना आया पॉइंट फोर टाइम्स ऑफ पी और लॉन्गर बार में कितना आया point two times of P. So option number A जो है, ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer, ठीक है। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं बेटा। अब क्वेश्चन नंबर टेन में बोल रहा है copper bar of twenty five centimetre length. Question number ten में बोल रहा है, ओके, क्वेश्चन नंबर टेन में ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लेंथ का आपको कॉपर बार दिया हुआ है, fix by means of support at its ends, ठीक है। इसको फिक्स किया गया है सपोर्ट एट एंड्स दे करके इस तरह से कॉपर का लाइक दिस, इसको सपोर्ट पे फिक्स कर दिया गया है, है ना, इसको सपोर्ट पे इस तरह से फिक्स कर दिया गया लाइक दिस, है ना। नाउ आगे बोल रहा है इसमें तो कम्प्लीटली फिक्स है, टेम्परेचर राइज वगैरह कर रहा है इसमें, ठीक है। क्या, क्या बोल रहा है, सपोर्ट जो है वो यील्ड कर रहा है, ये वाला जो सपोर्ट है इसमें ये यील्ड कर रहा है, बोल रहा है यहाँ पर zero point, zero one centimetre, ठीक है। तो जो आपका यील्ड दिया हुआ है that is zero point zero one centimetre, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर्स दे करके रखा है। If the temperature of bar is raised by hundred degree Celsius then the stress induced bar for alpha is equal to twenty into ten power minus six per degree Celsius, और जो कॉपर का यंग्स मॉडल दे रखा है that is one into ten power six K G per centimetre square. तो कितना होगा आपका स्ट्रेस पूछा हुआ है, तो बस कुछ नहीं करना है। कंपैरेटिव इक्वेशन क्या होगा इसके लिए, alpha del T, alpha del T, okay, alpha del T into L, okay, alpha del T into L minus P L upon A E is equal to gap या फिर यील्ड ऑफ सपोर्ट जो होता है that is point zero one centimetre. So centimetre में रखें इसको, यंग्स मॉडुलस भी ध्यान देना, सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर स्क्वायर में ही दे रखा है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सो अल्फा हो जाएगा twenty into ten to power minus six, del T है यहाँ पर हंड्रेड डिग्री है ना, हंड्रेड डिग्री का चेंज किया गया है, लेंथ जो दे रखी है इसकी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर माइनस, ठीक है, पी बाई ए आपका हो जाएगा सिग्मा, तो सिग्मा इंटू twenty five upon E जो है that is one into ten to power six is equal to हो गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। तो एकदम बेसिक क्वेश्चन आप लोग से बन जाना चाहिए, तो काफ़ी देख सकते हैं आप लोग इजीली बनने वाले क्वेश्चंस होते हैं जो चैप्टर वन के आपके पास आते हैं, है ना। अगर आप लोग थोड़ा भी लेक्चर को ध्यान से देखे होगे तो आप लोगों को बहुत ही आराम से बन जाएगा। आंसर क्या आया, आप लोग कितने लोग ऐसे हो जो लोग, अ, क्वेश्चन देखने के बाद, मतलब जब आप देखते हो कि सर ये वाला क्वेश्चन करा रहे हैं तो आप लोग पहले ही बना लेते हो, ऐसा कितने लोग कर पाते हो, ऐसा कमेंट करके मुझे बताना, मुझे जानने में बहुत अच्छा लगेगा कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसा कर पा रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो जो स्ट्रेस यहाँ पर आ रहा है ओके, स्ट्रेस जो आ रहा है यहाँ पर, तो आंसर आ रहा है इसका 1600। ओके, तो आंसर आ रहा है इसका sigma is equal to 1600 KG पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी देखेंगे, आपको दे रखा है 16 into ten power two K G पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ऐसा भी इसको लिख सकते हो। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 देखना, क्वेश्चन नंबर 11, तो क्वेश्चन नंबर 11 में बोल रहा है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 में बोल रहा है यहाँ पर, हाँ, a steel bar of 300 mm long, a steel bar 300 mm long and having 25 mm diameter is turned down to 13 mm diameter for one third, okay, for one third of the length, ठीक है। तो आपने क्या किया है, जो कॉपर रॉड है बेसिकली जिसकी जो लेंथ थी है टोटल वो 25 है, ठीक है, सॉरी जिसकी लेंथ 300 mm है उसका डायमीटर 25 है, उसको आपने उसमें टर्निंग करके यानी कि मटेरियल रिमूव करके उसके वन थर्ड लेंथ को आपने 13 mm डायमीटर का कर दिया है, इस तरीके का कुछ है। सो 25 mm डायमीटर का कॉपर था, उसको के वन थर्ड लेंथ यानी कि 100 mm लेंथ को, है ना, 300 mm टोटल लेंथ थी, तो अब उसकी जो 200 mm की लेंथ है इसकी डायमीटर कितनी है भाई, इसकी डायमीटर 24 mm है, 24 mm, और जो वन थर्ड यानी कि 100, जो 100 है इसका, इसकी जो लेंथ है, डायमीटर है भाई, that is 13 mm, okay, that is 13 mm, okay, is heated 30 degree Celsius above the room temperature, clamped at both ends and is allowed to cool to room temperature, okay, to room temperature. If the if the distance between the clamp is unchanged, the maximum stress in the bar is, तो यहाँ कूलिंग की जा रही है, तो इसको, इसका जो टेम्परेचर है that is 30 degree Celsius above the room temperature, ठीक है, 30 degree Celsius above the room temperature है, ओके। सो जैसे कि रूम टेम्परेचर let us से टी आर है, तो अभी जो इसका टेम्परेचर है, अभी जो इसका टेम्परेचर है वो क्या है, अभी जो इसका टेम्परेचर है that is T R plus 30 degree Celsius. इसको कूल करके जो इसका यानी कि इसका इनिशियल टेम्परेचर ये रहा, फाइनल टेम्परेचर क्या हो गया आपके पास, दैट इज टी आर। तो चेंज इन टेम्परेचर जो है नेगेटिव यानी कि रिडक्शन इन टेम्परेचर किया गया है बेसिकली। तो हम लोग सिर्फ मैग्नीट्यूड देखते हैं, तो 30 डिग्री सेल्सियस का यहाँ पर टेम्परेचर रिड्यूस किया गया है इसका बेसिकली, ओके। तो ऑब्वियसली बात है, अब इसको अगर आप बोथ एंड पे क्लैम्प करके रखे हो यानी कि फिक्स है इस तरह से बोथ एंड पे, तो मैंने बताया है कि अगर आप लोग टेम्परेचर बढ़ाओगे तो कभी भी क्या होगा, ये इसको पुश करना स्टार्ट करेगा and hence it will suffer from a compressive load and compressive stress. But जब आप इसको इसको जब टेम्परेचर रिड्यूस करोगे तो एक कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा, ये सिकुड़ना चाहेगा बट सिकुड़ नहीं पाएगा क्योंकि ये फिक्स्ड है। सो, ये जब सिकुड़ना चाहेगा तो इसको सिकुड़ने भी नहीं देगा, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से फोर्स लगेगा। सो, एक टेंसाइल फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। तो जब आप जब आप किसी मेंबर को फिक्स कर दोगे और उसका टेम्परेचर राइज करोगे तो उस कंडीशन में वो क्या फील करने वाला है, उस कंडीशन में वो एक कंप्रेसिव स्ट्रेस फील करने वाला है, बिकॉज वो फैलना चाह रहा है बट वॉल उसके अगेंस्ट उसको आने नहीं दे रही है, तो उसके ऊपर कंप्रेशन उसको एक फील हो रहा है। लेकिन जब वो कॉन्ट्रैक्ट होना चाहेगा सो उस कंडीशन में भी उसको वॉल जो है उसको सिकुड़ने नहीं देगी, तो उसको अपने कॉन्ट्रैक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स फील होगा। तो उसको कैसा फोर्स फील होगा, टेंसाइल फोर्स फील होगा। क्लियर है? Compatibility equation will be the same. Again कुछ करने की नीड नहीं है, कुछ ऐसा ऐसा चेंजेस लाने की नीड आपको नहीं है। नाउ देखते हैं कि क्या आता है इसका। ओके, सो लेंथ एक्सेट्रा सारी चीज़ें सेम रखी गई। स्ट्रेस इंड्यूस आपको कितना हो रहा है बताना है, तो क्योंकि बोथ एंड पे फिक्स है तो डायरेक्टली आप जो हम लोग ने प्रीवियसली लगाया हुआ है बोथ एंड पे फिक्स के लिए, तो वो आप लोग लगा सकते हो। बट यहाँ पर आपके जो दोनों सेगमेंट्स है both have different length, both have different length, so we have to go for summation of alpha del T into L minus, okay, summation of P L upon A E is equal to zero, is equal to zero पे जाना, क्योंकि कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है। क्लियर बात है। नाउ यहाँ पर एक, एक चीज आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पर अगर आप इस कंडीशन में बात करोगे तो सीधा सीधा summation of alpha del T into L for जो भी मटेरियल्स हैं आप जितने भी मेंबर्स हैं उसके लिए ऐसा लिख सकते हो। पहले इसको लिख देते हैं, ये हो गया इज इक्वल टू दिस, ऐसा आ रहा है क्या, है ना, for n number of members, n equal to one to n equal to ऐसा। अब एक बात सोचने वाली बात है इसमें, आ, ऐसे केस में, इस केस में यानी कि कॉन्ट्रैक्शन वाले केस में क्या यील्ड ऑफ सपोर्ट दिया जा सकता है? यील्ड ऑफ सपोर्ट दिया जा सकता है क्या? नो, कॉन्ट्रैक्शन वाले केस में यील्ड ऑफ सपोर्ट आपको कभी भी नहीं दिया जाएगा, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखने की है, हमने जो ये क्वेश्चन लिखे हैं, ये क्वेश्चन किसके लिए लिखा गया है भाई? हमारा बार जो है जब एक्सपैंड होना चाह रहा था लेकिन नहीं हुआ, नहीं हो पाया। तो मैथमेटिकली जो मैं आपको बोल रहा हूँ कि दोनों आइडेंटिकल है, तो कैसे? ये जो हम लिखे हैं, ध्यान देना, ये जो हम लिखे हैं this is for, this is for, uh, the increase in temperature. तो जो फ्री लेंथ है, फ्री एक्सपेंशन है, वो पॉजिटिव मिल रहा है आपको, है ना, लेंथ इंक्रीज हो रही है, और जो वॉल है वो उसको दबाना चाह रही है, तो माइनस पी एल अपॉन ए आ रहा है। लेकिन जब आप इसको ठंडा करोगे तो अपोजिट होगा, ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट होना चाहेगा और ये क्या होना चाहेगा, ये क्या लगाएगा, वॉल क्या लगाएगा, टेंसाइल फोर्स लगाएगा। तो जो पी एल अपॉन ए की वैल्यू है टेंसाइल फोर्स के लिए क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। So again after rearranging the terms, transfer वगैरह करने पे आपको यही मिलेगा। तो दैट मीन्स फर्क नहीं पड़ रहा है, मैथमेटिकली अगर बात करें तो फर्क नहीं पड़ रहा है इस इक्वेशन पे कि आप लोग हीटिंग कर रहे हो या फिर कूलिंग कर रहे हो, तो हीटिंग या कूलिंग एक्सेट्रा का फर्क नहीं पड़ रहा है इक्वेशन पे, ठीक है। इस चीज का यहाँ से एक आपको मैंने प्रूफ भी दे दिया। अब आप लोग सिंपली सॉल्व करो इसको। So alpha del T into E, तो अल्फा जो है वो तो सभी के लिए सेम है, बस जो लेंथ है वो अलग है। डेल टी भी सभी का टेम्परेचर यूनिफॉर्मली चेंज किया गया है, तो थर्टी डिग्री सेल्सियस का चेंज है, है ना, थर्टी डिग्री सेल्सियस का चेंज है। आप लोगों को सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखना है क्योंकि डायरेक्शंस एक्सेट्रा कंसीडर हो चुके हैं ऑलरेडी, है ना। सो अल्फा जो दे रखा है वो है आपका ट्वेंटी है ना, twenty into ten to power, sorry आपको दे रखा है twelve into ten to power minus six, okay, so जाएगा twelve into twelve point five into ten to power minus six, ये अल्फा दे रखा है, into del T that is thirty, okay, ये दे रखा है। और ये फर्स्ट के लिए लिखूंगा, अगर फर्स्ट के लिए लिखूंगा तो ये होगा आपके पास, इसकी जो लेंथ है that is hundred M M, M M में ही लाना पड़ेगा क्या, यस, नहीं मीटर्स में दे रखा है तो मीटर्स में ला लेते हैं, पॉइंट वन हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट के लिए, प्लस सेकंड के लिए, ठीक है, same twelve point five into ten power minus five, और सॉरी माइनस सिक्स है, माइनस सिक्स है, ठीक है, okay, minus six, so minus six, okay, into temperature that is thirty into जो लेंथ है इसकी that is point two, okay, is equal to this value. तो ये हो जाएगा आपके पास P, okay, into L that is point one upon A E, ठीक है। नाउ, uh, हमको क्योंकि स्ट्रेस निकालना है, ठीक है, स्ट्रेस निकालना है तो हम लोग के लिए आसान होगा अगर हम लोग थोड़ा सा कैलकुलेशन हमारे लिए आसान होगा अगर हम लोग इसको एम एम में रखें सारी चीज़ों को, तो हमारे लिए आसान होगा। तो मैं आसान करता हूँ, हंड्रेड कर दिया इसको, इसको कर दिया टू हंड्रेड, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारे लिए यहाँ से हंड्रेड, ओके, अपॉन एरिया कितना है इसका, फिर डायमीटर थर्टीन है फर्स्ट वाले का, so pi by four, okay, into thirteen square into E, E आपको दे रखा है इसका टू हंड्रेड गीगा पास्कल दे रखा है, तो two hundred into ten power three हो जाएगा, okay, plus P second portion का टू हंड्रेड है length upon area pi by four, diameter है ट्वेंटी फोर का square into E that is two hundred into ten power three. Solve करेंगे हमको पी जो है वो मिल जाएगा, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो जो हमारा पी है वो हमको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जस्ट लिख देते हैं twelve into ten power minus six, okay, into temperature thirty, okay, thirty, ये हो गया आप लोगों के पास, ये कॉमन आ गया, okay, into, okay, into hundred, okay, into hundred plus two hundred, okay, तो इज इक्वल टू क्योंकि आपके पास P into hundred upon pi by four into thirteen square into two hundred into ten power three, okay, plus pi into two hundred into pi by four into twenty four square into two hundred into ten power three. तो यहाँ से, अ, जो फोर्स आ रहा है हमारे पास P that is one eight zero six seven point eight five six, ये न्यूटन में आ रहा है। हमको स्ट्रेस पूछा है ना, हम लोग को स्ट्रेस पूछा है क्या, देखिए क्या स्ट्रेस पूछा है क्या, Okay, so तो maximum stress, yes maximum stress पूछा हम लोग। मैक्सिमम स्ट्रेस क्या आएगा भाई? लोड तो सभी में सेम आएगा क्योंकि एंड टू एंड कनेक्शन है ना। अब स्ट्रेस किसमें ज्यादा आएगा? जिसका एरिया मिनिमम है। तो ये वाला एरिया जो है वो मिनिमम है, है ना। ये वाला एरिया मिनिमम है कि नहीं भाई? देखो मैं कैमरे के थ्रू आपसे बात करूँ, मैं आपको ऐसा एक्सपीरियंस देने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ जैसा कि आप क्लास में बैठे हैं, ठीक है। तो, अ, प्रॉपर आप लोग एग्जीक्यूट करते रहना अपने एंड से। सो, यहाँ पर आप देखेंगे कि एरिया कम है जहाँ, और फोर्स तो सब में सेम आने वाला है, इतना फोर्स सब में आने वाला है, इतना फोर्स सब में आने वाला है। सो, अ, जहाँ पर एरिया मिनिमम होगा वह वहीं पर तो स्ट्रेस आपका मैक्सिमम होगा। तो मैक्सिमम स्ट्रेस जो आ रहा है, थर्मल स्ट्रेस जो है बेसिकली इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, पी बाई ए मिनिमम। तो one eight zero six seven point eight five six divide by minimum area which is pi by four thirteen square, ठीक है। So this is pi by pi by four into thirteen square. So one eight six seven point eight five six point pi by four pi by four into thirteen square. Okay, so this is coming out to be one thirty six point one two, ठीक है। वन ये आपके पास आ गया न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, या लिख दीजिए आप इसको मेगा पास्कल, ठीक है। ये आपके पास आंसर आ गया आपके स्ट्रेस का, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब, नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। Okay, question number twelve. Question number twelve में क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखना क्या बोल रहा है। क्वेश्चन ट्वेल्व में बोल रहा है if the bar of solid section is encased in a steel tube as shown in the figure. तो एक, अ, एक जो ब्रास बार है ऑफ सॉलिड सेक्शन, ठीक है, is encased in a steel tube as shown in the figure. तो एक सॉलिड ब्रास बार को इस तरह से आप लोगों ने जो स्टील है, ओके, उसमें इस तरह से इनकेस कर दिया, यानी कि उसमें से घुसा दिया इस तरह से। स्टील ट्यूब के अंदर आपने जो ब्रास की रॉड है वो इंसर्ट कर दी है लाइक दिस, एंड आपने इसको दोनों एंड पे रिजिडली फिक्स कर दिया like this, this is rigidly fix. तो ये आपका वही मेंबर्स इन पैरेलल वाला जो केस मैंने आपको बताया था वही हो गया ना, मेंबर्स इन पैरेलल वाला केस हो गया ये, ठीक है, मेंबर्स इन पैरेलल वाला। अब दे रखा है आपको क्वेश्चन में जो स्टील है, स्टील है आपका, जो स्टील के लिए alpha S coefficient of thermal expansion है 11.2 according to question into ten power minus six per degree Celsius, और जो आपके पास ब्रास है, ब्रास जो है उसके लिए अल्फा बी बोल रहा है 16.5 into ten power minus six per degree, per degree Celsius, okay, per degree Celsius, per degree Celsius, इस तरह से, है ना।
तो चार स्टेटमेंट दे दे करके रखे हैं तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ अगर आप नोटिस करते हो तो अल्फा बी जो है that is greater than alpha S. अब इसमें हमको ये चीज क्लियर है ना, उसमें ये चीज हमको क्लियर है, हम लोगों ने पढ़ा हुआ है लेक्चर के दौरान में कि जिस ऐसे कनेक्शन में, ऐसे कनेक्शन में जिस मेंबर का अल्फा ज्यादा होता है उसमें कंप्रेशन आता है और जिसका अल्फा कम होता है उसमें टेंशन। तो क्योंकि ये आया तो इसमें क्या होगा, अल्फा, अल्फा भी ज्यादा है तो इसमें क्या आएगा, कंप्रेशन आ जाएगा, ठीक है, डिस्कस कर चुके हैं पहले हम लोग थ्योरी लेक्चर में। इसमें क्या आ जाएगा, इसमें आ जाएगा टेंशन, इसमें आ जाएगा tension. So steel will be subjected to tension, whereas जो ब्रास है उसमें कंप्रेशन आएगा। The stress in the steel will be tensile, statement number 2 है, और stress in the brass will be compressive, ये स्टेटमेंट नंबर 4 है। सो 2 और 4 जो है ये दो स्टेटमेंट्स आपके करेक्ट हैं। सो ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका राइट आंसर होगा, statement number 2 and statement number, uh, three, uh, sorry, statement number 2 and statement number 4 is correct. तो ये आप लोगों का राइट आंसर होगा, ठीक है। तो बच्चों अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 एंड 14, ठीक है। क्वेश्चन बोल रहा है, uh, 650 newton load is applied along the centroidal axis of the member as shown in the figure. Take theta equal to 60 degree. यहाँ पर जो थीटा दे रखा है आप लोगों को, this is equal to 60 degree. Theta जो है वो ये जो प्लेन ए ए है और प्लेन बी बी के बीच का एंगल है। अगर आप ध्यान से देख पाओगे तो जो प्लेन ए है, थोड़ा सा सोचने वाली बात है, प्लेन ए ए जो है, ठीक है, जस्ट यहाँ पर आपको गुड ऑब्जर्वेशन करने की नीड है, ठीक है। सो ये प्लेन ए जो है that is perpendicular to the longitudinal axis. तो बेसिकली कौन सा प्लेन हुआ, ये कौन सा प्लेन हुआ, this is cross section plane, this is cross section, this is cross section plane, clear है, this is cross section plane. And BB जो है that is inclined with the, with the longitudinal axis. तो हमने पढ़ा हुआ है पहले थ्योरी लेक्चर में, क्या बोलते हैं इसको, ये जो प्लेन बीबी है this is an oblique plane, this is an oblique plane, ठीक है, ये ऑब्लिक प्लेन है, ठीक है। अब हम लोगों को कुछ दो क्वेश्चन जो पूछे हैं, तो 13 ने पूछा है the resultant internal normal and shear forces in the member at section A which passes through point है। ये जो पॉइंट है यहाँ से गुजर रहा है, यानी कि ये यहाँ जो पॉइंट ए से इस तरह से गुजर रहा है, ये इस तरह से गुजर रहा है, ठीक है। दैट इज, वो इन्फॉर्मेशन कोई काम की नहीं है, बस बेसिकली इतना बताना है कि जो प्लेन ए ए है, प्लेन ए ए पे आप लोगों को क्या स्ट्रेस मिल रहा है और कितना स्ट्रेस मिल रहा है, ये आपको बताना है, कौन सा फोर्स आ रहा है ये आपको बताना है, फोर्स स्ट्रेस नहीं फोर्स बताना है। तो नॉर्मल फोर्स और शियर फोर्स यहाँ पर कितना है, है ना, वो आप लोगों को बताना है। क्लियर बात है, ओके, यही पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर ए में। तो अब कैसे कर सकते हैं, हम लोगों ने प्रीवियसली पढ़ा हुआ है, है ना, प्रीवियसली हम लोगों ने देख रखा है कि भाई हमारे पास अगर कोई इस तरह से मेंबर है, इसमें इस तरह से मैं फोर्स लगा रहा हूँ P equal to 650 newton, इस तरह से, क्लियर, इस तरह से फोर्स लगा रहा हूँ, तो किसी भी सेक्शन पे मैं इस फोर्स का के कारण जो दो कंपोनेंट्स आएँगे वो फाइंड आउट कर सकता हूँ। तो एक सेक्शन पे दो कंपोनेंट ऑफ फोर्स होंगे, एक होगा उस सेक्शन या उस प्लेन के नॉर्मल और एक होगा उस प्लेन के टेंजेंशियल। तो जो भी फोर्स वहाँ पर पहुँचा उसके दो कंपोनेंट पहुँचेंगे किसी भी ऑब्लिक प्लेन पे। आप हम लोगों ने प्रीवियसली पढ़ रखा है भाई इस चीज को, है ना, प्रीवियसली हम लोगों ने पढ़ रखा है बहुत अच्छे से, ठीक है। जब स्ट्रेसेस के बारे में स्टार्टिंग में डील किए हम लोग तो वहाँ पर पढ़ रखा है। आई होप आप लोगों ने उसको देखा होगा, अगर नहीं देखे हो तो भाई बहुत बुरी बात है, आप लोगों को देखना चाहिए, इतनी मेहनत करते हैं हम लोग आप लोगों के लिए, ठीक है, तो आपको देखना है। नाउ यहाँ पर आप देखोगे जैसे कोई ऑब्लिक प्लेन है, अभी जस्ट ऑब्लिक प्लेन के हिसाब से बताऊँ, जैसे कोई ऑब्लिक प्लेन होता है तो उस, उस ऑब्लिक प्लेन पे, ठीक है, इस तरह से जो फोर्स आ रहा है आपके पास P, है ना, जो फोर्स आ रहा है आपके पास P, इसके दो कंपोनेंट्स आपको मिलते हैं, एक होता है नॉर्मल डायरेक्शन में PN और एक होता है इसका टेंजेंशियल डायरेक्शन में इस तरह से PT, है ना, ये आपको मिलता है, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन दिस एंगल, ठीक। तो अगर आप यहाँ से देखते हो, जस्ट इसको यहाँ से देखोगे अगर, तो ये हो जाएगा आपके पास P cos theta और ये जाएगा P sin theta, इस तरह से हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। क्लियर बात है। यहाँ जो थीटा दे रखा है वो थीटा जो है प्लेन ए ए से दे रखा है, यानी कि इस क्वेश्चन में जो थीटा दे रखा है, है ना, इस क्वेश्चन जो थीटा दे रखा है वो वर्टिकल से दे रखा है। हम, मैंने जो यहाँ पर एंगल ड्रॉ किया है वो हॉरिजॉन्टल से है। खैर अब क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन पे बोल रहा है कि सेक्शन ए ए पे नॉर्मल फोर्स एन कितना है और शियर फोर्स वी कितना है, ये आपका पूछा है। तो भाई क्योंकि ये क्रॉस सेक्शनल प्लेन है, if you cut a section like this, if you cut a section like this, अगर यहाँ से एक सेक्शन काट दो इस पे, तो आप देख पाओगे, ठीक है, कि इसमें सिर्फ और सिर्फ जो है नॉर्मल रेजिस्टिंग फोर्स आ रहा है। आफ्टर कटिंग दिस सेक्शन, ऐसा सेक्शन काट दिया, देखो काट दिया सेक्शन अलग कर दिया, तो यहाँ पर सिर्फ नॉर्मल फोर्स आ रहा है, ठीक है। एज थीटा अगर आप देखोगे, ऐसे यहाँ से अगर थीटा देखोगे तो थीटा इक्वल टू क्या हो गया, इस प्लेन ए के लिए जो मैं थीटा बोल रहा हूँ which is measured, which is being measured from horizontal, वो कितना हो गया भाई, 90 डिग्री हो गया, ठीक है, 90 डिग्री हो गया। कॉस 90 क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो ऑब्वियसली बात है ये हो जाएगा 650, ठीक है, ठीक है, साइन 91 तो ये हो जाएगा 650 और जो शियर फोर्स हो जाएगा वो हो जाएगा 0। So the normal force on plane A A will be equal to 650 but the shear force will be equal to 0। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन कौन सा मैं आपको बता देता हूँ, आई होप आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा इसको। ओके, सो इसके अकॉर्डिंग जो ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल रहा है सही option, okay, that is D. Okay, D है, डी में 650 newton and V equal to 0। Yes, option number D आप लोगों को सही आंसर लेना है, ठीक है। आगे क्या पूछ रहा है इसमें, नेक्स्ट जो इसका पार्ट है उसे पूछ रहा है the resultant internal normal and shear forces, ठीक है, uh, in the member at section BB. Section BB पे कितना आ रहा है, जो प्लेन बीबी है उस पर पूछ रहा है। तो प्लेन बीबी की अगर बात करें तो ये आपके पास प्लेन ए ए रहा, ठीक है, दिस इज प्लेन ए, This is plane A, ठीक है, लाइक दिस, और इससे जो प्लेन बी है वो इस तरह से इंक्लाइंड है, है ना, इस तरह से इसमें प्लेन बी जो है वो इंक्लाइंड है लाइक दिस, और ये जो एंगल है, ये एंगल जो है दिस एंगल इज 60 डिग्री, ठीक है। ये वर्ट, तो ये बेसिकली बोल सकते हैं कि वर्टिकल से अगर आप देखोगे इस तरह से तो वर्टिकल से 60 डिग्री पे है, तो हॉरिजॉन्टल से कितना हो गया, 30 डिग्री पे हो गया। हॉरिजॉन्टल से कितना हो गया, 30 डिग्री पे हो गया, करेक्ट बात है। तो जस्ट मैं ऐसा इसका एक डायग्राम बना देता हूँ सिंपल सा। तो वर्टिकल से देखो इस तरह से अल्टरनेट एंगल से समझ आ रहा है ना, देखो कि वर्टिकल से 60 डिग्री होगा अल्टरनेट एंगल के थ्रू, तो यहाँ से आप देख सकते हो बी बी जो है हॉरिजॉन्टल से हमारा वो 30 डिग्री पे होगा, 30 डिग्री पे होगा, ठीक है। ये आपका P equal to 650 newton हो गया, 650 न्यूटन आपका यहाँ से हो गया, ठीक है। सो यहाँ से आप लोग का जो नॉर्मल फोर्स है, जो नॉर्मल फोर्स है वो क्या हो जाएगा भाई, नॉर्मल फोर्स आपका क्या था, पी साइन थीटा, ठीक है, पी साइन थीटा, और आपके पास ये क्या था, पी कॉस थीटा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग इसको सॉल्व कर लो, सिंपल। थीटा इक्वल टू कितना यूज करेंगे हम लोग, थीटा इक्वल टू हम लोग 30 डिग्री इस्तेमाल करेंगे, है ना, और हमारा जो राइट आंसर है वो आ जाएगा। करेक्ट बात है भाई। तो यहाँ पर नॉर्मल फोर्स जो है हमारे पास, नॉर्मल फोर्स जो आ रहा है हमारे पास that is P, uh, sine 30 आ जाएगा। तो पी आपके पास 650 इंटू साइन 30 करेंगे हम लोग, ठीक है, 650 इंटू साइन 30 करेंगे तो यहाँ से हमारा जो आंसर है ये आ जाएगा 650 साइन 30, ओके, ये हो गया 325 आ रहा है आपके पास, 325, ओके। और, अ, जो हमारे पास शियर फोर्स है, शियर फोर्स जो है, ओके, दैट इज वी, आपके पी कॉस 30 है तो ये जाएगा P that is six fifty, six fifty, six fifty, okay, into cos 30, ठीक है। तो ये जाएगा आपके पास, इसका वैल्यू आ रहा है, ठीक है, अ, five sixty two point nine one, five sixty two point nine one आ रहा है, इसको आप राउंड ऑफ करके 563 बोल सकते हो। सो ये आपके पास आंसर आ गया, ठीक है। तो ये आपके नॉर्मल फोर्स और शियर फोर्स की वैल्यू है, ठीक है, और यही आप लोगों का आंसर है, ठीक है। तो I hope जो क्रॉस सेक्शन वगैरह है उस पे ऑब्लिक प्लेन, उस, उस पे कितना स्ट्रेस आता है, उस पे कितना फोर्स आता है, किसी ऑब्लिक प्लेन पे कितना फोर्स आता है, इसका आपको आइडिया हुआ होगा इस क्वेश्चन से कैसे कैलकुलेट करना होता है। तो जस्ट जो भी फोर्सेस लग रहे हों उसको जो भी ऑब्लिक प्लेन है उसमें आपको रिजॉल्व करना होता है। प्रीवियसली थ्योरेटिकल लेक्चर में भी हम लोगों ने इस चीज़ को डिस्कस किया था ना। ये जो डायग्राम है शायद आपके पीडीएफ में अगर आपको नहीं दिख रहा है तो नीचे जो लिंक है ना उसको आप क्लिक कीजिए, आप अपडेटेड पीडीएफ जो है अपने पास रख लीजिए। हालांकि डायग्राम मैंने आपको बना दिया शायद, क्योंकि, अ, पीडीएफ में शायद कन्वर्जन, पीडीएफ कन्वर्जन की तरह शायद वो डायग्राम मिसिंग था, ठीक है। तो मेरे पास जो पीडीएफ था उसमें तो डायग्राम शो हो रहा था, बट ठीक है अगर आपको नहीं शो हो रहा था तो आप यहाँ से देख सकते हैं, या फिर जो नीचे लिंक है उसको आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं।
ओके, हाँ भाई पढ़े क्वेश्चन, पढ़ो पहले, वीडियो पॉज कर लो और क्वेश्चन को पढ़ो एक बार, ठीक है। क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़ने की बहुत जरूरत होती है, तो पहले क्वेश्चन को पढ़ लो, पॉज कर लो वीडियो को। ओके, क्वेश्चन नंबर 18 में बोल रहा है आपके पास, in the figure shown bar A B having length L and axial rigidity E A is fixed at end A. एक आपके पास बार है क्वेश्चन नंबर 18 में, और इसमें हम लोगों का जो एक्सियल रिजिडिटी है वो दे रखा है। ओके, एक्सियल रिजिडिटी जो है वो दे रखा है, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 18 की बात कर रहा है, ठीक है। अब ये, अ, एक्सियल रिजिडिटी क्या होता है, axial rigidity, okay, axial rigidity, okay, axial rigidity जो है आपके पास, ये रिजिडिटी प्रोडक्ट होता है आप लोग का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, क्योंकि एक्सियल डायरेक्शन की जब बात करते हैं यानी कि लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन की बात करते हैं, product of cross section and Young's modulus होता है, ठीक है, product of cross section and Young modulus होता है। अगर आप देखेंगे डिफॉर्मेशन का जो इक्वेशन है, चेंज इन लेंथ का जो इक्वेशन है, del L is equal to P L upon A E, ठीक है। तो हम जानते हैं कि जो, अ, रिजिडिटी है, रिजिडिटी का जो, अ, जो उत्पत्ति हुई है इस शब्द की, ये उत्पत्ति हुई है भाई आपके रिजिड, अ, बॉडी से। तो रिजिड बॉडी किसको बोलते हैं हम लोग, जो डिफॉर्म नहीं होती। तो डिफॉर्म करना कितना मुश्किल है, just like stiffness, just like stiffness, ये उसके ऊपर बात करता है, ठीक है। डिफॉर्म करना किसी भी बार को कितना मुश्किल होगा in axial direction, axial direction में लोड करके उसको डिफॉर्म करना कितना मुश्किल होगा, उसकी लेंथ बढ़ाना या लेंथ कम करना कितना मुश्किल होगा, ये बताता है ये, ठीक है। नाउ यहाँ पर, यहाँ पर जो एक्सियल रिजिडिटी है ये उसके लॉन्गिट्यूडनल डायमेंशन पे डिपेंड नहीं कर रहा है, आप देखना, थोड़ा सा ऑब्जर्व करना, ठीक है। ये जो डेल एल है, this is the deformation, this is deformation, ठीक है। जो स्टिफनेस होगी आपकी, स्टिफनेस की बात करें अगर, स्टिफनेस, तो स्टिफनेस के से मैं रिप्रेजेंट करूं, स्मॉल के से, तो ये होता है आपके पास load per unit deformation, load per unit deformation ये आपके पास होता है, ठीक है। स्टिफनेस ये हो गया आपके पास load per unit deformation, clear बात है। नाउ स्टिफनेस क्या बता रहा है कि एक यूनिट डिफॉर्मेशन क्रिएट करने के लिए आपको कितना लोड लगता है, ठीक है। एक यूनिट डिफॉर्मेशन क्रिएट करने के लिए आपको कितना लोड लगता है, ठीक है। तो यहां से ये जो लोड है और जो ये आपके पास डिफॉर्मेशन है, इसको इस तरफ ले आते हैं, तो ये आ जाएगा आपके पास लोड अपॉन डिफॉर्मेशन, ये हो जाएगा क्या, देखो इस तरफ से, तो ये जाएगा A E upon L, A E upon L ये हो जाएगा। And this is equal to the stiffness, this is equal to the stiffness.
ठीक है, this is equal to the stiffness. Now stiffness अगर आप देख रहे हो तो स्टिफनेस अगर आप देख रहे हो यहाँ पर, तो ये लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, लेंथ पे डिपेंड कर रहा है। और यहाँ जो ए है that is your axial rigidity, ठीक है, एक्सियल रिजिडिटी यानी कि ये बता रहा है, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि उसको स्ट्रेच करना या कॉन्ट्रैक्ट करना कितना डिफिकल्ट होने वाला है आपके लिए। नाउ अगर स्ट्रेच करना और कॉन्ट्रैक्ट करना डिफिकल्ट है तो इसका मतलब क्या हो सकता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं एक स्टील का बार लेता हूँ, स्टील का बार लेता हूँ तो स्टील का एक पर्टिकुलर यंग्स मॉडुलस होगा ई स्टील, ऐसा मैं लिखा। अब आपके पास डिफरेंट बार हो सकते हैं स्टील के, जैसे कि बार नंबर वन, ये बार नंबर वन थोड़ा सा स्लेंडर है, थोड़ा सा इसका क्रॉस सेक्शन कम है, और ये सेकंड बार हो गया। Now if you can see from the diagram the length of both the bars are equal, the length of both the bars are equal, इसका भी एल लेंथ है, इसका भी एल लेंथ है। Now if they are subjected to equal loads, if they are subjected to equal load, just for comparison मैंने उसमें इक्वल लोड्स लगाया कि देखूँ तो क्या होता है। तो अगर दोनों में आप इक्वल लोड यहाँ पर लगाओगे तो ऑब्वियस सी बात है ये ज्यादा डिफॉर्म होगा और ये कम डिफॉर्म होगा, ठीक है, ये ज्यादा डिफॉर्म होगा, पतला वाला जो था वो क-, ज्यादा डिफॉर्म होगा और जो मोटा है आपके पास वो कम डिफॉर्म होगा। कारण कैसे है भाई, यहाँ से देख सकते हो डिफॉर्मेशन का जो इक्वेशन है, deformation is directly, uh, directly proportional to P, जितना लोड उतना ज्यादा डिफॉर्मेशन देते जाएगा, and inversely proportional to A into E. E तो दोनों का सेम है, इसका भी ई स्टील है, इसका भी ई स्टील का ही है, ठीक है, but area of cross section दोनों का अलग-अलग है, तो इसको डिफॉर्म करना ज्यादा डिफिकल्ट होगा। तो एज रिजिड बिहेवियर जो बोलेंगे, यानी कि डिफॉर्म ना होने की टेंडेंसी कौन ज्यादा देर तक शो करेगा, ये वाला ज्यादा देर तक शो करेगा, यानी कि स्मॉलर लोड्स पे ये डिफॉर्मेशन एकदम नेग्लिजिबल देगा, जबकि ये उतना, अ, मतलब जा-, उतना रेजिस्ट नहीं करेगा। आई बात समझ में? सो, इसकी रिजिडिटी ज्यादा है बोलूँगा मैं, और इसकी रिजिडिटी कम है, बिकॉज इसका प्रोडक्ट जो है एरिया इनटू यंग्स मॉडुलस का for the first bar is less than the product A and E for the second bar, ठीक है। बट स्टिफनेस की अगर बात करें तो स्टिफनेस एरिया पे तो डिपेंड करेगा ही कि कितना, कितना, जितना आपका क्रॉस सेक्शन जो होगा जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा वो स्टिफ होगा, उतना डिफिकल्ट होगा उसको दबाना वगैरह, ठीक है, उस पे, उस पे उसको कंप्रेस करना उतना डिफिकल्ट होगा। बट इसमें आप देखोगे क्योंकि लेंथ पे ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल दिख रहा है, लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल दिख रहा है, इसका क्या मतलब है? जैसे मान लीजिए आपके पास दो बार्स हैं, ठीक है, दो बार्स हैं, कंपेयर करने के लिए बात करूँ मैं इक्वल, अ, मैं इसकी ले-, इस इक्वल क्रॉस सेक्शन एरिया ले लिया जस्ट फॉर कंपैरिजन। तो क्या होगा, अ, अगर जैसे कि इक्वल क्रॉस सेक्शन है, इक्वल क्रॉस सेक्शन है, अभी समझ, इसको सेकंड तरीके से समझने का, ठीक है, कि आपके पास ये सेकंड, अ, जो क्रॉस सेक्शन, सेकंड जो केस है इसमें मैंने दोनों का इक्वल क्रॉस सेक्शन ले लिया है, ए, ए दोनों का क्रॉस सेक्शन है। नाउ इसमें सेम मैं इस तरह से फोर्स लगा दूँ, सेम मैं इसमें से फोर्स लगा दूँ, तो हम जानते हैं जो डेल एल होता है ना, that is P L upon A E. तो ज्यादा डिफॉर्म कौन होगा? जिसका लेंथ ज्यादा है उसमें डिफॉर्मेशन ज्यादा होगा, जिसका लेंथ ज्यादा है उसका डिफॉर्मेशन ज्यादा हो जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो क्या, देखना del L is directly proportional to L, ऐसा देख सकते हो क्या, है ना, क्योंकि पी दोनों में सेम लग रहा है, जस्ट कंपैरिजन कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं। भाई पी दोनों में मैंने सेम लगाया, लोड दोनों में सेम लगाया, दोनों का एरिया सेम है, दोनों का यंग्स मॉडुलस भी मैंने सेम रखा। तो अब मैं देख पाऊँगा कि लेंथ और डिफॉर्मेशन में क्या रिलेशन है। बाकी चीजों को मैंने कांस्टेंट कर दिया ना, तो मैं देख सकता हूँ कि लेंथ और डिफॉर्मेशन में क्या रिलेशनशिप है। सो जो डिफॉर्मेशन है that is directly proportional to length. इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास एक मटेरियल की दो आइडेंटिकल वायर्स हैं, एक मटेरियल की बनी दो, दो आइडेंटिकल वायर्स हैं आपके पास, तो उस कंडीशन में जिसकी लेंथ ज्यादा होगी, जिसकी लेंथ ज्यादा होगी अंडर सेम लोड, वो ज्यादा डिफॉर्म हो जाएगा। आई बात समझ, यानी कि एक वायर आपके पास दो मीटर की है, दूसरी आपके पास पाँच मीटर की है, दोनों पे आपने पी न्यूटन लोड लगाया अगर, तो जो, अ, लंबा है, जो, जो फाइव मीटर का है, उसमें डिफॉर्मेशन ज्यादा होगा। ठीक है, ये इक्वेशन ये चीज बता रही है। नाउ डिफॉर्मेशन इसमें ज्यादा हो रहा है, ठीक है, डेल एल की वैल्यू इसमें ज्यादा आएगी क्योंकि एल ज्यादा तो डेल एल ज्यादा, और यहाँ से हम देख लेते हैं पी अपॉन डेल एल से, है ना, समझ आ रहा है। तो डेल एल ज्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है जो के होगा वो कम होगा, स्टिफनेस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, सो इसका मतलब है कि अगर आप साइज इंक्रीज कर देते हो किसी चीज का, लेंथ वगैरह बढ़ा देते हो, डायमेंशंस को इंक्रीज कर देते हो, ठीक है, तो दो डायमेंशंस हो गए आपके पास, एक हो गया आपके पास क्या, longitudinal dimension that is along the load, along the direction of load, and, uh, second जो है that is area which is your cross sectional dimension basically which depends on cross sectional dimension. Rectangular bar है तो width into height, circular bar तो pi by four D square, है ना। तो अगर एरिया ज्यादा है तो उसकी रिजिडिटी जो है वो ज्यादा होगी, एरिया कम है तो रिजिडिटी कम होगी। लेकिन स्टिफनेस जब हम लोगों को देखना है तो स्टिफनेस एरिया के साथ साथ लेंथ पे भी डिपेंड करता है, जबकि जो रिजिडिटी है, जो एक्सियल रिजिडिटी है, यानी कि एक्सियल डायरेक्शन में बॉडी कितनी रिजिड की तरह बिहेवियर करती है, उसका एक ये मेजर है, है ना। तो वो जितना ज्यादा बॉडी का क्रॉस सेक्शन होगा उसकी बात करेगा। तो एक्सियल डायरेक्शन में कितना उसका रिजिडिटी है that is into E. But जब स्टिफनेस की बात करेंगे तो ओवरऑल सारे डायमेंशन जो है वो कंसिडर होंगे, जो कि हम लोगों ने थ्योरी लेक्चर में भी देखा हुआ था किसके मैकेनिकल प्रॉपर्टी में। तो जो, जो आपकी स्टिफनेस है वो क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन और लॉन्गिट्यूडनल डायमेंशन दोनों पे डिपेंड कर रही है, एरिया पे भी डिपेंड कर रही है, लेंथ पर भी डिपेंड कर रही है। जबकि जो एक्सियल रिजिडिटी या कोई सी भी रिजिडिटी देखेंगे आगे हम लोग, कोई सी भी देखेंगे आगे जाकर के बेंडिंग के लिए देखेंगे हम लोग फ्लेक्सचर रिजिडिटी, टॉर्शन के लिए देखेंगे टॉर्शनल रिजिडिटी, तो ये सारी चीजें जो हैं ये सिर्फ क्रॉस सेक्शन पे डिपेंड करेगी। बट जबकि जब स्टिफनेस की बात होगी तो स्टिफनेस क्रॉस सेक्शन के साथ साथ जो ओवरऑल उसका डायमेंशन है, जो लॉन्गिट्यूडनल डायमेंशन है, उस पर भी डिपेंड करेगा। ठीक है, so just remember axial rigidity जो होती है that is A into E axial. अगर एक्सियल रिजिडिटी ज्यादा है, ठीक है, तो दो ऐसे बार जिनकी, जिनका लेंथ सेम है, जिनका लेंथ सेम है लेकिन एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अलग-अलग है, मटेरियल भी सेम है, तो for same material with same length but different cross section, जिसका क्रॉस सेक्शन ज्यादा होगा उसको, उसको डिफॉर्म करना उतना ज्यादा टफ होगा हमारे लिए, उतना ज्यादा डिफिकल्ट होगा। दैट्स वाई इसमें हम लोग बात करते हैं एक्सियल रिजिडिटी की। तो हम लोग कंपेयर कर पाए, जस्ट देख करके बता सकते हैं ना, हम लोग देख करके बता सकते हैं भाई ये मोटा वाला वायर है, ये पतला वाला वायर है, तो भाई जो मोटा वाला वायर है वो ज्यादा मजबूत होगा, ज्यादा उसको डिफिकल्ट होगा डिफॉर्म करना। और ये जो हम लोग बोल पा रहे हैं, है ना, इसके पीछे जो मैथमेटिक्स काम कर रहा है दैट इज एक्सियल रिजिडिटी, ठीक है। और अगर मैं दो वायर्स जो डिफरेंट वायर्स हैं आपके पास, अब मान लीजिए कि आपको मैं यहाँ पर सारी चीजें चेंज कर दूँ, यहाँ पर मैं सारी चीजें चेंज कर दूँ, यानी कि एरिया, मटेरियल, लेंथ, लोड, सब ची-, अ, लोड चलो सेम रखना पड़ेगा क्योंकि कंपैरिजन तो करना है, तो लोड सेम रखा, बाकी चीजें चेंज कर दिया, एरिया चेंज कर दिया, मटेरियल चेंज कर दिया, लेंथ चेंज कर दिया, then I need to calculate the stiffness by using the proper formula. फिर कैलकुलेट करके मैं बता पाऊँगा पूरे सब चीजें मैं पूरे वैल्यू पुट करूँगा मैं सारी, ठीक है, ए की, ई की, एल की जब मैं पुट करूँगा वैल्यू, तो मैं वहाँ से जो स्टिफनेस है यहाँ पर मटेरियल की इन एक्सियल लोडिंग कितनी है मैं बता पाऊँगा। और इस स्टिफनेस का जो अपोजिट होगा वो होगा flexibility, that is L upon A E. L upon A E जो है दैट इज योर फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, दैट इज फ्लेक्सिबिलिटी। हम लोगों ने थ्योरी लेक्चर पढ़ा है, फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है वो स्टिफनेस की जस्ट अपोजिट है, ठीक है। सो बेसिकली रिजिडिटी और स्टिफनेस जो है वो एक जैसी ही बात करता है, बस एक छोटी सी चीज का फर्क है कि जो रिजिडिटी है that only depends on the cross sectional dimension, lateral dimension, but जो आपका स्टिफनेस है वो सारे डायमेंशंस को, ओवरऑल डायमेंशन पे डिपेंड करता है, क्रॉस सेक्शन पे भी डिपेंड करेगा और लॉन्गिट्यूडनल पे भी डिपेंड करेगा। क्लियर बात है? चलिए, तो ये तो मैंने समझा दिया आपको ये सारी चीजें। नाउ वापस क्वेश्चन पे आते हैं, वापस क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पे। ओके, तो इसमें हमको बोला है, इसमें हम लोगों को बोला है क्वेश्चन में कि हम्म, क्वेश्चन में बोल रहा है कि अब यहाँ पर जो है बार में इसमें स्मॉल गैप दे रखा है एक, यहाँ पर इस तरफ एक स्मॉल गैप है एस, एक स्मॉल गैप है एस, ठीक है। और इसमें यहाँ पर इस जगह पे पॉइंट सी पे बोल रखा है एक फोर्स लग रहा है, ठीक है, that is P, P force यहाँ पर लग रहा है एक तरीके से, ठीक है, इस तरह से टेंसाइल इस तरह से लग रहा है लाइक दिस, ठीक है। एंड देन ये जो डायमेंशन है this is L by three, this is L by three, this is two L by three, this is two L by three, ये हो गया आपके पास टू एल बाई थ्री, है ना। अब बोल रहा है so the gap of dimension S exist between the end of the bar and rigid surface. तो जो रिजिड सरफेस है और जो बार है इसके बीच में एस जो गैप है वो एग्जिस्ट करता है। Uh, load acts at the point C जैसा कि दिया गया है, ठीक है। So if support reaction produced by load are equal in magnitude, ठीक है, अगर जो सपोर्ट रिएक्शंस हैं यहाँ दे रखा है डेटा, जो सपोर्ट रिएक्शंस हैं if they are equal in magnitude, यहाँ से। तो ये बताना है आपको कि उस कंडीशन में P की क्या वैल्यू होगी, उस कंडीशन में, सॉरी, उस कंडीशन में S की क्या वैल्यू होगी, गैप की क्या वैल्यू होनी चाहिए, ये पूछा है, ठीक है। तो हम लोगों को इतना तो पता है कि करना क्या है, एज हम लोगों ने ये वाला जो कंडीशन है पढ़ रखा है, ये वाला कंडीशन में आपको पढ़ाया है थ्योरी लेक्चर में, ठीक है। मैंने बताया कि कैसे गैप वाला केस के लिए कंपैटिबिलिटी इक्वेशन क्या बनता है। तो it is all the game of compatibility equation. Now here question में बोल रखा है भाई आपको कि जो R1 है और जो R2 है वो बराबर होना चाहिए। इस स्पेसिफिक कंडीशन के लिए गैप की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। आई बात समझ में? गैप की वैल्यू आप लोग को इस स्पेसिफिक केस के लिए फाइंड आउट करनी है। Now the thing is reaction आ रहा है बोल रहा है। मैंने आपको बताया है कि क्या होता है जब आप लोग लोड लगाते हो तो पहले तो जस्ट एक गैप फिल होता है, जस्ट इसको टच करता है, उसके बाद जब और इसको पुश करना चालू करता है तब रिएक्शन आता है। आई बात समझ में? रिकॉल कर पा रहे हो? मैंने बताया कि जैसे ये बार है और ये बार जो है जब एक्सटेंड हो रहा है तो एक कंडीशन आएगी कि ये जो गैप है पहले, पहले तो जस्ट फिल होगा, उसके बाद, उसके बाद ये जब बार है, ये बार जब इस वॉल को पुश करना स्टार्ट करेगा और आगे जाने की कोशिश करेगा तब इसको अपोजिट डायरेक्शन में रिएक्शन मिलने वाला है। तो रिएक्शन आ रहा है मतलब ऑब्वियस सी बात है गैप से ज्यादा जितना गैप अवेलेबल है उससे ज्यादा इलोंगेट होने की टेंडेंसी रख रहा है ये मेंबर, ठीक है। तो इस केस में ऑब्वियस सी बात है कि इस वाले पोर्शन पे जो स्ट्रेस है या जो फोर्सेस है वो जीरो नहीं हो सकते, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, इसको गैप को मैंने भर दिया है, ठीक है। मैंने इतना फोर्स लगाया कि गैप भर गए और ऐसा इतना इस तरह से भरा मैंने कि जो दोनों एंड से जो रिएक्शंस मुझे मिल रहे हैं अब वो बराबर हैं। So if I want to draw the free body diagram, तो फ-, तो इसका दोनों पोर्शंस का जो फ्री बॉडी डायग्राम है इसको बना लेते हैं। फर्स्ट सेगमेंट ये वाला और जो टू एल बाई थ्री का है और दूसरा जो एल बाई थ्री का है इसके लिए। तो यहाँ पर मैंने बनाया दिस इज आर वन, ठीक है। नाउ अगेन जो मेरा मेथड है उसको लगाते हैं तो ये हो जाएगा आपके पास एफ आर, ठीक है। और मैंने बताया है कि फिर एफ आर लिखने के लिए क्या करना है बेटा, summation of F X is equal to zero करना है, क्योंकि इसको मैं मान लेता हूँ, हमेशा ऐसे मानते हैं ना हम लोग, ये एक्स डायरेक्शन है, ठीक है। एक्स डायरेक्शन में फोर्सेस का सम जीरो हो गया तो एफ आर जो आ रहा है मेरा that is equal to R one, ठीक है। देन सेकंड केस में आप देखोगे, सेकंड केस में ये जो मेंबर है भाई इसका पहले लिख देता हूँ डायमेंशन, इसका जो डायमेंशन है टू एल बाई थ्री है ना। करते जाओ सॉल्व आप लोग, वीडियो को पॉज करके अगर आप लोगों को एक बार अपने आप को चेक करना है कि मेथड आता है कि नहीं आता है तो अभी तुरंत वीडियो को पॉज करो और बनाना चालू कर दो, ठीक है। वीडियो को पॉज करो, बनाना चालू कर दो। नाउ, अ, इस तरफ अगेन एफ आर में लिखा, इस तरफ अगेन एफ आर में लिखा, ये आ गया आपके पास आर वन, ठीक है। अ, और इस तरफ जो पी का डायरेक्शन है वो भी शो कर देते हैं, ये हो गया। और पी कैसा आ रहा है, इस तरफ आ रहा है, दिस इज पी। तो summation of forces equal to zero किया मैं, तो ये हुआ F R plus P minus R one is equal to zero. So F R आ गया मेरे पास, एफ आर जो रजिस्टिंग फोर्स यहाँ पर आ रहा है that is R one minus P ही आ गया मेरे पास, ठीक है। अब जस्ट क्या करना है, जो डेल एल है, ठीक है, जो डेल एल है, है ना, जो डेल एल है उसका इक्वेशन मेरे को लिखना है, ठीक है, उसका इक्वेशन मेरे को लिखना है। नाउ डेल एल टोटल कितना होगा, del L total will be equal to gap, del L total will be equal to gap, ये मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, del L total will be equal to gap. So equation लिखते हैं पहले, तो इक्वेशन लिखते हैं इसका, तो ये हो जाएगा आपके पास, uh, this is, this is R one, okay, इसमें जो आया that is R one, okay, into two L by three, okay, इसका जो लेंथ है अपॉन ए इंटू ई, ठीक है, प्लस इसके लिए जो एफ आर आया that is R one minus P, R one minus P, okay, R one minus P, uh, into length जो है that is L by three upon A into E is equal to S. ये हो गया आपके पास, ठीक है। मैंने बताया जब आप एफ आर लिखते हो तो आप लोगों को, आप लोग ऑलरेडी अल्जेब्रिक सम कर चुके हो, तो दोबारा अल्जेब्रिक सम परफॉर्म करने की नीड हमको नहीं पड़ती है। अब इस इक्वेशन में देखते हैं, अब यहाँ पर क्योंकि हमको R one equal to R two बोल रखा है, R one equal to R two बोल रखा है, सो क्या कर सकता हूं मैं, क्योंकि भाई ये तो एक इक्वेशन हो गया है ना, ये मैंने डायरेक्टली लगा दिया सीधा। नाउ इसमें मुझे, अ, आर वन जो दिख रहा है, इस आर वन के टर्म को थोड़ा मैं हटा भी सकता हूँ, ठीक है, कैसे, क्योंकि मुझे जो, अ, इन्फॉर्मेशन दे रखा है उसका भी तो यूज करना है ना। बोल रखा है कि R one equal to R two है, तो अगर मैं summation of forces about X direction करता हूँ अब इस, अ, पूरी गिवन बॉडी के लिए, तो मुझे क्या मिलेगा, R one plus R two is equal to P, ये मुझे मिलेगा, R one plus R two is equal to P मिलेगा मुझे, है ना। और R one equal to R two है तो लिख दिया two R one is equal to P, तो R one equal to R two equal to क्या आ गया, पी बाई टू आ गया, इक्वेशन नंबर टू, है ना। तो ये इक्वेशन मेरे को बोल के रखा था, मैंने डायरेक्टली पहले कंपैरेटिव इक्वेशन लगाया, जो बड़ा इक्वेशन है उसको लिख दिया। अब यहाँ आर वन और are to की जो वैल्यू है वो आप लोग यहाँ पर, आर, सॉरी, आर वन की जो वैल्यू है वो पुट कर दो जस्ट, are to तो है ही नहीं, तो आर वन हो जाएगा आपके पास P by two into two L by three. ए को उधर ट्रांसफर कर सकते हैं क्या, नीड नहीं है, ठीक है। हाँ, ये हो गया आपके पास ए ई, ओके, प्लस ये हो जाएगा आपके पास P by two minus P, तो माइनस आने वाला है तो माइनस लिख देता हूँ सामने अब, तो माइनस पी बाई टू हो जाएगा, ठीक है, minus P by two into L by three upon A E is equal to S. ये टू से टू जो है वो कैंसिल हो गया, ये हो गया आपके पास P L upon three A E minus ये हो जाएगा आपके पास P L upon six A E, okay, is equal to S आपके पास हो जा रहा है, ठीक है, ये आपके पास आ रहा है, क्लियर। तो यहाँ से पी एल अपॉन, यहाँ से इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं जस्ट, तो एस की वैल्यू जो है आ गई हमारी, जो एस आ रहा है, एस की जो वैल्यू आ रही है that is, That is P L upon three A है ना, that's P L upon six A E आ रहा है, ठीक है। Okay, P L, P L upon six A E आपके पास आ रहा है, P L upon six A E. So this will be the value, this will be the value of gap. तो इसके अकॉर्डिंग देखते हैं कौन सा ऑप्शन जो है हमारा वो सही है, है ना, कौन सा ऑप्शन सही है देखते हैं। तो P L upon six A that is option number C, option number C जो है that is the right answer. तो हमने क्या किया, हमने कुछ खास नहीं किया भाई, हमने ना जो इन्फॉर्मेशन दी हुई थी उसको बस ऑप्ट किया और आगे हम लोग बढ़ते चले गए, आगे हम लोग बढ़ते चले गए। तो जस्ट आप लोग देख लो एक बार पूरा कैसे सॉल्व हुआ है, ठीक है। तो हम लोगों ने जो हमको क्वेश्चन बोला था, जो फिगर दिया था उसको जस्ट बनाया, बोल रखा है कि R one equal to R two होगा, तो पहले तो मैंने जो फ्री बॉडी डायग्राम है मेंबर्स के वो बना लिए, ठीक है। उसके बाद कॉम्पैटिबिलिटी क्वेश्चन लगाया तो ये मुझे मिल गया, ठीक है। उसके बाद क्या किया मैंने भाई, मुझे जो इन्फॉर्मेशन दे रखी थी R one equal to R two उसका इस्तेमाल किया मैंने, स्टैटिक इक्विलिब्रियम लगाया तो R one plus R two equal to P होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ से मुझे आर वन और are to मिल गया, पी बाय टू वैल्यू मैंने पुट कर दी क्वेश्चन नंबर वन में, सॉल्व किया मैंने, आ गया S equal to P L upon six A E, ठीक है। तो बहुत सिंपलिस्टिक क्वेश्चन है, बहुत सिंपलिस्टिक अप्रोच है इसका, क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 19 में बोल रहा है the column shown in the figure is constructed from high strength concrete with EC, Young's modulus दे रखा है उसका कंक्रीट का, ओके 25 गीगा पास्कल, ठीक है, 25 गीगा पास्कल। सो ईसी दे रखा है आपको 25 गीगा पास्कल, ठीक है। Four A thirty steel reinforcing rods with E steel 200 giga pascal, E steel दे रखा है आपको, ई स्टील दे रखा है आपको 200 गीगा पास्कल, ठीक है, 200 गीगा पास्कल, ठीक है। With it is subjected to an axial force, आपको दे रखा है यहाँ पर 800 किलो, 800 किलो न्यूटन का दे रखा है। If four, if one fourth of the load is carried by the steel and three fourth of the load is carried by the concrete, तो आपको बताना है कि required diameter of each rod क्या होगा। कि, तो इस कंडीशन में देखना आप एक चीज नोटिस करोगे, देखो इस तरह से अगर एक कॉलम दे रखा है, इसमें जो है इस तरह से स्टील की रॉड्स हैं, एक दो तीन चार, इसका क्रॉस सेक्शन दे रखा है, देखो 300 M M cross square cross section है, ठीक है, इस तरह से। Now basically जब इसमें लोड लग रहा है तो आप देख सकते हो जो कंक्रीट है और ये जो स्टील है ये कैसा फॉर्मेशन दे रहा है आपको, मेंबर्स इन पैरेलल वाला, है ना, eight fifty, eight hundred kilonewton का लोड लग रहा है इस तरह से। तो लोड जो है वो शेयर हो जा रहा है, लोड की शेयरिंग कैसी है वो दे रखी है आपको। जो टोटल लोड है लेट से पी है ना, तो वो आपके पास हो जाएगा आपके पास पी एस जितना स्टील ने सहा प्लस पी कंक्रीट, इस तरह से होगा, ठीक है। जो स्टील ने लिया है, जो स्टील ने जो लोड लिया है that is P by four, one fourth बोल रखा है, और जो कंक्रीट ने लोड कैरी किया है that is P three P by four, ये दे रखा है, ठीक है। ये चीज हम लोगों को क्वेश्चन में ऑलरेडी दे रखी है। नाउ क्योंकि ये मेंबर्स इन पैरेलल हैं पैरेलल है मेंबर में। अब कॉलम जो है यहाँ पर जिसमें ये रीइंफोर्समेंट इस तरह से लगी हुई है, तो ऑब्वियस सी बात है जो डिफॉर्मेशन होना चाहिए इसका वो दोनों का सेम होना चाहिए। अब बोलोगे सर ऐसा कैसे बोल सकते हो आप, यहाँ तो आपने ऐसा मेंबर्स इन पैरेलल में आपने हॉरिजॉन्टल मेंबर वाली बात की है और टिल्टिंग वाली बात करी है, इसमें तो वैसा कुछ है भी नहीं, तो हम कैसे जज करें। तो बेटा देखो क्या है, ये जो रीइंफोर्समेंट है this should always stick with the concrete, इसको हमेशा कंक्रीट के साथ एक बॉन्ड में रहना है, अदरवाइज यहाँ पर कहीं ना कहीं से क्रैक फॉर्मेशन हो जाएगा। So in order to achieve that what is the condition, condition क्या होनी चाहिए, जो भी लोड आ रहा है, लेट अस से जो भी लोड आ रहा है उसका कुछ पार्ट स्टील ने सहा जो कि रीइंफोर्समेंट है, और कुछ पार्ट कंक्रीट ने सहा। अब इससे मान लीजिए, जस्ट फर्ज कीजिए कि आपके पास ऐसा कुछ हुआ तो, अ, स्टील का डिफॉर्मेशन कुछ अलग है, हालाँकि यहाँ तो कंप्रेशन ही होने वाला है, तो इसका कंप्रेशन कुछ अलग है, लेट अस से पॉइंट फाइव एम एम हो गया, और उसका ले लीजिए कंक्रीट का ले लीजिए पॉइंट थ्री हो गया, ऐसा कुछ। तो दोनों का अगर डिफॉर्मेशन डिफरेंट होगा so there will be a relative motion, क्योंकि ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट, अ, लेंथ डिफॉर्म हुए हैं ना, तो दोनों के बीच क्या हो जाएगा, रिलेटिव मोशन होगा। और इन दैट केस जो रीइंफोर्समेंट है और जो जिस-, इसको चारों तरफ से जो कंक्रीट ने इस तरह से रैप अप करके रखा है, जो रीइंफोर्समेंट है स्टील की, उसके इस तरह से कंक्रीट ने रैप अप करके रखा है, पकड़ के रखा है, बॉन्ड है दोनों के बीच में, that's why they must move with each other, relative motion should not be there. Now अगर ये ज्यादा इलोंगेट होगा इसके कंपेयर में, तो यहाँ जो इन लोग का जो जंक्शन है ना स्टील का और जो कंक्रीट का, वहाँ पर कुछ ना कुछ एडिशनल स्ट्रेस आएगा। प्रैक्टिकली ऐसा शायद हो सकता होगा, लेकिन यहाँ पर अभी हम लोग स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में ऐसा बात नहीं करेंगे। तो हम ये क्या मानेंगे, हम ये मानेंगे कि भाई ये जो जंक्शन है ना, ये जो रीइंफोर्समेंट है, रीइंफोर्समेंट और कंक्रीट के बीच में कुछ आपस में जद्दोजहद नहीं होनी चाहिए थ्योरेटिकली। सो थ्योरेटिकली हम ये मानेंगे कि जितना इलोंगेशन इसका हुआ है उतना इलोंगेशन कंक्रीट का भी होना चाहिए। तो अगर दोनों का इलोंगेशन सेम होगा, दोनों का कॉन्ट्रैक्शन अगर सेम होगा, यानी कि चेंज इन लेंथ बेसिकली अगर दोनों की बराबर होगी, सो इन दोनों का जो जंक्शन है, ठीक है, जो स्टील रॉड है इसको चारों तरफ से जो कंक्रीट ने पकड़ के रखा है, तो इन, इस जंक्शन में कोई रिलेटिव मोशन नहीं होगा, सो इस जंक्शन में कोई स्ट्रेस इंड्यूस नहीं होगा, कोई एडिशनल स्ट्रेस नहीं आएगा। आई बात समझ में? सो दैट इज वाई हम लोग यहाँ क्या मान के चलेंगे कि जो कंक्रीट का चेंज इन लेंथ है और जो स्टील का चेंज इन लेंथ है वो क्या होगा, एक समान होगा। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर जो मेंबर्स इन पैरेलल का फंडामेंटल है उसी को अप्लाई करेंगे ऐसे प्रॉब्लम्स में, ठीक है। तो अब इसके लिए क्या हो जाएगा, so P L upon A E of concrete should be equal to P L upon A E of steel, ठीक है, P L upon A E of steel, ये आप लोगों के पास एक चीज हो गई, ठीक है। अब जो कंक्रीट है उसके लिए हमको वैल्यू पता है सारी, है ना? तो कंक्रीट हो जाएगा three P by four, three P by four into L upon area of concrete. अब एरिया ऑफ कंक्रीट कितना है भाई? ये तो क्रॉस सेक्शन दे रखा है, इसमें स्टील भी है और कंक्रीट भी है, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना हो जाएगा? ये है 300 mm, यानी कि 0.3 मीटर्स, तो 0.3 मीटर्स स्क्वायर ये एरिया हुआ किसका? टोटल एरिया हुआ। उसमें अगर मैं एक जो स्टील का एरिया माइनस कर दूं, स्टील कितना होगा भाई? लेट अस से स्टील रॉड है जो आपकी रीइंफोर्समेंट जो है उसका जो एक रॉड का डायमीटर डी है, तो उसका एरिया क्या हो जाएगा? Pi by four D square. ये हो जाएगा एक स्टील रॉड का। अब ऐसी कितनी रॉड दे रखी है डायग्राम में? चार दे रखी है, तो जो एरिया ऑफ स्टील है that is pi D square. तो टोटल एरिया आ गया ना स्टील का, वो कितना हो जाएगा? पाई डी स्क्वायर। इसमें चार का मल्टीप्लाई कर दोगे क्योंकि चार है अपने पास, तो उस पाई डी स्क्वायर मिल गया। तो, तो जो टोटल क्रॉस सेक्शन एरिया है उसमें अगर आप ये total cross section area that is area of concrete plus area of steel, तो अगर टोटल क्रॉस सेक्शन एरिया में एरिया ऑफ स्टील माइनस कर दूं तो एरिया ऑफ कंक्रीट जो है वो आ जाएगा। तो एरिया ऑफ कंक्रीट कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा point three square that is total cross section area minus area of steel that is pi D square, ये हो जाएगा पाई डी स्क्वायर। ये हुआ into Young's modulus, Young's modulus of steel, ठीक है, sorry Young's modulus of concrete, ऐसा नेक्स्ट स्टेप में और डिटेल में इसको लिख लेंगे, ठीक है। ये हो जाएगा पी बाई फोर, स्टील के लिए पी बाई फोर आ रहा है, लेंथ दोनों की सेम है, है ना, और इसका एरिया हो जाएगा आपके पास pi D square total steel का एरिया, ठीक है, एक रॉड का नहीं पूरे स्टील जो भी हम लोग ने यूज किया उसका देखेंगे, तो pi D square into pi D square into E of steel, ठीक है, ये हो गया। तो ये हो जाएगा यहाँ से आपका पी पी जो है कैंसिल हो गया, एल एल जो है वो कैंसिल हो गया, तो यहाँ से आ जाएगा थ्री और ये फोर फोर भी कैंसिल हो गया, तो three upon point three square minus pi D square, okay, into E. E कितना भाई, ई कंक्रीट का कितना दे रखा है, ट्वेंटी फाइव दे रखा है ना, तो लिख देता हूँ ट्वेंटी फाइव गीगा पास्कल, इधर भी गीगा पास्कल, तो गीगा पास्कल गीगा पास्कल जो भी है कैंसिल आउट हो जाएगा, कन्वर्जन की नीड नहीं रहेगी। तो जाएगा वन अपॉन, ठीक है, ये फोर तो कैंसिल हो चुका है, तो जाएगा pi D square into steel का कितना है, स्टील का कितना है भाई, टू हंड्रेड है ना, टू हंड्रेड। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो डी हमको मिल जाएगा, ठीक है, तो डी हम लोगों को मिल जा रहा है यहाँ से zero point zero double three eight metres में आ रहा है। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे थाउजेंड से तो एम एम में कन्वर्ट हो जाएगा, तो हो जाएगा thirty three point eight five M M, thirty three point eight five M M, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो ऑप्शन बी है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो बच्चों आई होप आप लोगों ने बहुत इंजॉय किया, और बताना चाहूंगा कि लास्ट क्वेश्चन था हमारे चैप्टर नंबर वन का, इसके साथ ही चैप्टर नंबर वन एंड होता है। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, चैप्टर नंबर वन का CRASH COURSE आपको कैसा लगा, ठीक है। Love you all, thank you very much.